Hello everyone, welcome to Level Up Learning. My name is Simran Gumber. आज की इस वीडियो में हम DECE-3 का एक पास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं, जिससे कि आपको हेल्प मिल जाए और आइडिया लग जाए कि आपकी एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं और आप उनके क्वेश्चंस के कैसे आंसर्स लिख सकते हो। इसके साथ साथ मैं आपको प्रॉपर वेज बताऊंगी कि कैसे आपको अपने आंसर को अटेम्प्ट करना है। 10 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए कितना कुछ लिखना चाहिए आपको, 5 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए कितना कुछ लिखना चाहिए आपको, ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिले। I hope आपको मैं जो टिप्स समझाऊंगी वो आपकी मदद करेंगी आपकी प्रिपरेशन के टाइम भी और आप जब अपना एग्जाम लिख रहे होगे तब भी। तो चलो फिर देख लो, ये वाला टर्म एंड एग्जामिनेशन सत्यांत परीक्षा दिसंबर 2020 सेशन का जिनका था उनका है, लेकिन ड्यू टू कोविड ये फरवरी 2021 में हुआ था। जब आपको आपकी आंसर शीट मिलती है तो फर्स्ट पेज पे आपको डिटेल्स भरनी होती है, तो आपको इसका पेपर कोड भरना है DECE-3, ये DECE-3 है। <coughs> पेपर का नाम पूछेगा तो बच्चों के लिए सेवाएं एवं कार्यक्रम, ठीक है। एक एक चीज मैं आपको बिल्कुल बेसिक से समझा रही हूँ ताकि कोई भी पॉइंट छूटे ना और आपको किसी भी चीज की पेपर के टाइम कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। 3 घंटे का पेपर होगा, मतलब आपको 3 घंटे में अपना पेपर करना है। अधिकतम मार्क्स 100 मार्क्स का पेपर होगा, ठीक है। अब पेपर में जो नोट लिखा होगा इसको जरूर जरूर देख लेना, ये इंपॉर्टेंट होता है। किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दीजिए, आपको किन्हीं 5 क्वेश्चंस को आंसर करना है। सभी प्रश्नों के अंक समान है, मतलब सारे के सारे क्वेश्चंस के मार्क्स जो हैं इक्वल हैं, आप कोई भी 5 क्वेश्चन कर सकते हो। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो बच्चे मुझसे बार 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 पूछते हैं, देखो let's suppose आपको जो 5 क्वेश्चन करने हैं, आपने कोई एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लिया 1 कि मैं ये 1 क्वेश्चन करूंगा, तो ये 1 क्वेश्चन तभी कंप्लीट होगा जब इसका आप क पार्ट भी करोगे और ख पार्ट भी करोगे। जब आप इसका क पार्ट भी कर लिया, ख पार्ट भी कर लिया, मतलब आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इसका आप ऐसे नहीं कर सकते कि आपने फर्स्ट क्वेश्चन का क कर लिया, दूसरे का भी क कर लिया और आपको एक क्वेश्चन हो गया। नहीं, आप जो क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हो आपको उसके दोनों के दोनों पार्ट्स करने हैं, तभी वो क्वेश्चन कंप्लीट होगा। ठीक है, इस बात में अब कोई कंफ्यूजन तो नहीं रहेगी ना। जो क्वेश्चन सेलेक्ट करा है उसके सारे के सारे जितने भी पार्ट्स हैं वो आपको जरूर करने हैं। चलो फिर देख लो अपना पहला क्वेश्चन, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मैंने जो जिन बच्चों ने हमसे क्रैश कोर्स लिया था या फिर जिन्होंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ ली थी, उनको मैंने इनके आंसर्स डिटेल में दे रखे हैं, समझा रखे हैं, तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट स्टिल साथ साथ ये चीज़ें समझो, क्योंकि आप आंसर्स को जब जब सुनते हो ना तो आपके माइंड में सेट हो जाते हैं। मैंने यहाँ पर आपको आंसर लिखकर इसलिए नहीं दिखाए और समझा इसलिए रही हूँ क्योंकि पेपर में हम रटे रटाए आंसर कभी भी नहीं लिख पाते, लेकिन जो चीज़ें हमने समझी होती हैं, हमने खुद नोट्स बनाए होते हैं, वो हम ईजिली पेपर में अटेंड कर पाते हैं। तो साथ साथ अपना पेन पेपर लेकर बैठ जाओ और साथ साथ नोट्स बनाते रहो। क्यों नोट्स बनाने के लिए कह रही हूँ? क्योंकि मुझे पता है बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कितने टाइम से कुछ लिखा ही नहीं, तो उनकी राइटिंग स्पीड स्लो हो चुकी है। राइटिंग स्पीड स्लो हो चुकी है तो तीन घंटे का पेपर कैसे लिखोगे? पेपर छूट गया तो, आता हुआ पेपर छूट गया तो, हमें तो ऐसा नहीं करना ना। तो इसलिए घर पे ही पहले थोड़ा थोड़ा लिखने की प्रैक्टिस करो ताकि आपका पेपर ना छूटे, ठीक है। आ जाओ फिर पहले क्वेश्चन पे। सारे क्वेश्चन मैं बिल्कुल शांति से एक एक क्वेश्चन का एक एक पार्ट अच्छे से समझाऊंगी, बस पेन पेपर लेकर बैठो और अपने नोट्स बनाओ, ठीक है। चलो फिर देख लो पहले क्वेश्चन का क पार्ट। भारत के भारत के प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास, भारत के प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास अंतःक्षेप प्रदान करने क्यों जरूरी है, व्याख्या कीजिए। अब ये कह रहे हैं इंडिया में early childhood early childhood care interventions provide करने क्यों जरूरी हैं, इसकी व्याख्या कीजिए। आपसे इस क्वेश्चन को अगर दूसरी तरह से पूछा जाए तो ये पूछा जा सकता है कि प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास अंतःक्षेपों का क्या महत्व है, क्यों देने चाहिए, क्यों जरूरी है, तो पूछ ही रखा है, महत्व पूछ सकते हैं, या आपसे रैशनल पूछ सकते हैं कि इसके पीछे का क्या रीजन है, हमें क्यों देने चाहिए। तीन टाइप में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पॉइंट्स इनके सेम रहेंगे। दस मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप क्या करोगे, आप पहले छोटी सी इंट्रोडक्शन लिखोगे, छोटी सी इंट्रोडक्शन लिखने के बाद आप पांच पॉइंट्स को डिटेल में एक्सप्लेन कर दोगे। बस इसमें निष्कर्ष की जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि हम निष्कर्ष उन क्वेश्चंस में लिखते हैं जहां पर कोई कथन पूछा हो या कुछ क्वेश्चन में ऐसी चीजें हो जिसको हमें एंड में समराइज करके बताना हो, तो इस क्वेश्चन में नीड नहीं होगी। पहले छोटा सा इंट्रोडक्शन लिख देना कि प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास अंतःक्षेपे बच्चों के लिए बहुत जरूरी है, उनके विकास में इनका बहुत ज्यादा महत्व है। जीवन के पहले छह वर्षों में प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास अंतःक्षेपे प्रदान करने के निम्नलिखित महत्व हैं। अब इनके महत्व देख लेना, हल्का सा इंट्रोडक्शन लिख दिया ना। अब देखो मैं आपको एक एक पॉइंट बता रही हूँ, समझा रही हूँ। पहला पॉइंट आप क्या लिखोगे, जीवन के पहले छह वर्ष विकास की निर्णायक अवधियां हैं, क्योंकि इस अवधि में विकास तेज गति से होता है और परिणाम स्वरूप यह समय वही है जब वातावरण संबंधी समृद्धि या अभाव का बच्चे पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। अब ये क्या कह रहे हैं बच्चे, अब जब ये पेपर है DECE-3 का, जब मैंने आपको DEC 1 करवाया था तो मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट समझाया था। कौन सा कॉन्सेप्ट समझाया था? निर्णायक अवधियों का। मैं आपको यहाँ पर एक बार फिर बता देती हूँ निर्णायक अवधियां क्या होती हैं। निर्णायक अवधियां होती हैं कि बच्चे के जीवन के जो पहले छह वर्ष हैं वो उसकी डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। क्यों? क्योंकि इस टाइम में बच्चे का जो विकास होता है वो बहुत तेज़ी से हो रहा होता है, इसलिए अगर उसको वातावरण अच्छा मिलेगा तो उसका उसके क्या कहते हैं विकास पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। लेकिन अगर उसको अच्छा वातावरण नहीं मिलेगा तो उसके अंदर डेवलपमेंट की कोई दिक्कत आ जाएगी, जो कि आगे जाके जीवन भर उसको दिक्कत परेशानी देगी। इसलिए पहले छह वर्षों पर खास ध्यान देना चाहिए। देखा कैसे कॉन्सेप्ट्स लिंक हो जाते हैं। तभी मैं कहती हूँ क्वेश्चन पर फोकस मत करो, फोकस करो कि मैं क्वेश्चन के अंदर कितने कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ। अब DC 1 का कॉन्सेप्ट आपको DECE-3 में काम आ रहा है, ठीक है। अब जिन बच्चों ने हमसे क्रैश कोर्स ले रखा है, जिसमें कि हम ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की वीडियोस के थ्रू समझाते हैं कि ऐसा क्वेश्चन आ गया तो कैसे लिखना है, कैसे अटेंड करना है, उसके साथ उन क्वेश्चन आंसर्स की उनको प्रॉपर पीडीएफ देते हैं और एग्जाम से पहले उनको कभी भी कोई डाउट आए तो वो पूछ सकते हैं, या फिर जो सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स लेते हैं तो उनको ना मतलब प्रॉपर आंसर हमने इसीलिए दिए हैं ताकि उनको एक क्लैरिटी रहे कैसे क्वेश्चन में आपको किस टाइप का आंसर लिखना है। अगर आपको डीईसी की एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए क्रैश कोर्स लेना हो या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ लेनी हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी, कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा जहां पर कॉन्टैक्ट करके आप ले सकते हो और आप अपनी प्रिपरेशन को अच्छा कर सकते हो। पहला पॉइंट समझ लिया कि पहले छह वर्ष विकास की निर्णायक अवधियां होती हैं, इसमें विकास तेज गति से होता है, इसलिए हमें प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास अंतक्षेपे प्रदान करने जरूरी हैं ताकि बच्चे का पहले छह वर्ष में संपूर्ण विकास हो सके, जो कि आगे आने वाली जिंदगी में, लाइफ में उसके लिए यूजफुल रहे। ठीक है, अब आ जाओ दूसरे पर। दूसरा क्या होगा? सेकंड पॉइंट, पांच पॉइंट लिखेंगे बड़े बड़े एक्सप्लेनेशन के साथ, दस मार्क्स के लिए इनफ है।
पर्याप्त भोजन, स्वास्थ्य देखभाल, परिपोषण या प्रेरणा की कमी, रहने की अवस्थर स्थितियां और काम करने की शोषक स्थितियां जैसे प्रतिकूल अनुभव विकास में काफी हद तक बाधा डालते हैं। अनुकूल स्थितियां विकास को प्रोत्साहित करती हैं। यह प्रभाव दीर्घकालीन होता है क्योंकि बाद के वर्षों में इसका प्रभाव पड़ता है। अब ये क्या कह रहे हैं, इनिशियल ईयर्स में बच्चे को बैलेंस डाइट देना, पर्याप्त भोजन देना, उसकी अच्छे स्वास्थ्य की अच्छे से देखभाल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता है इस टाइम पीरियड में उसका विकास बहुत तेज़ी से हो रहा है, तो उसको सब चीज़ों की केयर की बहुत ज़रूरत है। इस टाइम पीरियड में अगर उसको अनुकूल स्थितियां मिलते हैं, गुड एक्सपीरियंसेस मिलते हैं, तो उसके विकास को प्रोत्साहित करेंगे, उसका विकास अच्छे से होगा। और इस जो प्रोत्साहित प्रोत्साहित करके उसका विकास अच्छे से होगा, आगे आने वाली लाइफ में उसको उसकी नेचुरली सी बात है मदद मिलेगी। तो ये हो गया दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट देख लो, अब सारे पॉइंट देख रहे हो डिटेल में आपको साथ साथ समझा रही हूँ, नोट्स बना लेना। बच्चों को प्यार भरी स्नेहपूर्ण देखभाल और सेवा की जानी चाहिए। बच्चों को प्यार देना चाहिए, देखभाल करनी चाहिए। ऐसा सिर्फ इसलिए ही नहीं किया जाना चाहिए कि वह बड़े होकर उत्पादनशील वयस्क बनेंगे। हमें ये चीज़ बस इसलिए नहीं करना चाहिए कि वो बड़े होकर पैसे कमाएंगे, हमारे घर पे पैसे आएंगे या व्हाटएवर, बल्कि इसलिए क्योंकि बच्चों का ये अधिकार है कि उन्हें अपनी क्षमता को पूर्णतः विकसित कर पाने के अवसर मिले। हमें ये इसलिए करना चाहिए क्योंकि बच्चे का ये राइट है कि वो अपनी क्षमता के पूर्ण तरीके से विकसित कर पाए, ऐसे एक्सपीरियंसेस मिले। ऐसे एक्सपीरियंसेस उसको कब मिलेंगे? जब हमारे देश में प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास की अंशे पे प्रोवाइड की जाएंगी, तभी वो अपनी कैपेबिलिटीज क्षमता के हिसाब से फुल डेवलप हो पाएगा। तीन पॉइंट्स। चौथा सुन लो, प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा कार्यक्रमों का बच्चों के विकास पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। निर्धनों के संदर्भ में गरीबी और अभावों के प्रभावों की क्षतिपूर्ति अंतक्षेप द्वारा ही दूर की जा सकती है। <coughs> समझ लो इस पॉइंट को एग्जाम्पल से, क्योंकि मुझे पता है आपको ये पॉइंट डिफिकल्ट लगा होगा। मान लो एक बच्चा है, ये एक गरीब घर में पैदा हुआ। ये देखो, ये एक ऐसा बच्चा है, ये हुआ गरीब घर में पैदा। अब इसके घर वालों ने इसकी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और कहा कि तू भी छोटा मोटा काम करने लग जा, थोड़े बहुत पैसे आ जाएंगे। इसने शिक्षा ली ही नहीं और ये काम करने लग गया। अब कल को जब इसके घर में बच्चा होगा तो ये भी वैसे ही करेगा, क्योंकि ये भी गरीब है, ये भी कहेगा पढ़ने की जरूरत नहीं है, थोड़ा बहुत काम करने लग जा।
तो इससे क्या होगा, ये ना बस एक गरीबी की साइकिल में फंसे रह जाएंगे। बच्चा हुआ काम पे लगा दिया छोटे मोटे, फिर उसका बच्चा हुआ छोटे मोटे काम पे लगा दिया, शिक्षा ग्रहण ही नहीं करेंगे। जब वो शिक्षा ग्रहण ही नहीं करेंगे तो कैसे उनका एजु-, एजुकेशनल लेवल बढ़ेगा, इकोनॉमिक लेवल कैसे बढ़ेगा, कैसे उनकी गरीबी हटेगी, हट ही नहीं पाएगी, तो वो इसी साइकिल में, इसी प्रभाव में अड़े रह जाएंगे। इसलिए अगर हम प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा कार्यक्रमों को लाएंगे अपने देश में तो बच्चों को पढ़ाई का अवसर मिलेगा, पढ़ाई का अवसर मिलेगा तो वो अच्छे जॉब ढूंढ सकते हैं, अच्छे काम कर सकते हैं, जिससे कि उनकी गरीबी दूर हो सकती है। अब देख लो पांचवा पॉइंट। पांचवा पॉइंट, प्रारंभिक वर्षों में बाल विकास में योगदान के कारण बच्चों की वृद्धि उत्पादक वयस्कों के रूप में होती है। वो लोग जो बच्चों की देखभाल के लिए घर में ही रहते हैं वह नौकरी करने बाहर जा सकते हैं और अपनी आर्थिक स्थिति में काफी हद तक सुधार कर सकते हैं। अब जो नॉर्मल घर वाले हैं, मतलब जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, लेकिन अब उनके घर में बच्चा है तो उनको बच्चे के पास रुकना पड़ता है, उसका ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है तो उनको पैसे भी चाहिए होते हैं। तो वो लोग अपने बच्चों को प्रारंभिक बाल्यावस्था विकास अंतक्षेपों के प्रोग्राम्स में जब भेज देंगे, कार्यक्रमों में चले जाएंगे, तो उनको समय मिल जाएगा कि वो बाहर जाकर काम कर सके। बाहर जाकर काम करेंगे तो पैसे कमाएंगे, पैसे कमाएंगे तो उनकी आर्थिक स्थिति ठीक हो जाएगी और वो बच्चों को अच्छे एक्सपीरियंसेस प्रोवाइड करने में सक्षम होंगे। तो हो गए आपके 5 पॉइंट्स। देखा, ये तरीका होता है आपको क्वेश्चन को अटेंड करने का। अब जो बच्चे ये पूछते हैं कि मैम 10 मार्क्स के क्वेश्चन में कितनी शीटें लिखनी है, 5 मार्क्स के क्वेश्चन में कितनी शीटें लिखनी है, शीटों से फर्क कभी भी नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है आपके आंसर की क्वालिटी से, आप कितना अच्छा आंसर लिख रहे हो। अब इन्होंने हमसे जो पूछा 10 मार्क्स में, हमने उसकी इंट्रोडक्शन दे दी, 5 पॉइंट्स लिख दिए, एक्सप्लेन कर दिया, जहां हो सका एग्जाम्पल भी डाल दिया। जब आपने इतना अच्छा कंटेंट लिख दिया तो क्या फर्क पड़ेगा कि आपका कितनी शीटें हैं। और आप फिर भी सोचो, जब आपने 5 पॉइंट्स एक्सप्लेन कर दिए, उसके अंदर उदाहरण डाल दिया, इंट्रोडक्शन डाल दिया, तो नेचुरली सी बात है कि 10 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आपकी 3 से 4 शीटें भर ही जाएंगी। ठीक है, तो चलो फिर एक क्वेश्चन हो गया आपका कंप्लीट। ओके, चलो फिर इसका बी पार्ट देख लो। एक क्वेश्चन नहीं हुआ, बस एक पार्ट हुआ है, अभी बी पार्ट रहता है। <coughs> ख पार्ट देख लो। मोबाइल क्रैश, मोबाइल क्रैश संस्था की विशेषताएं बताइए। आपको मोबाइल क्रैश संस्था की विशेषताएं बतानी है, जिनके फलस्वरूप वह छोटे बच्चों को प्रभावी सेवाएं प्रदान करने में सफल रही, जिसकी हेल्प से वो बच्चों को यूजफुल सर्विसेज प्रोवाइड करने में सफल रहे। चलो फिर देख लो फिर मोबाइल क्रैश की क्या होती हैं विशेषताएं।
अब मैं आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता रही हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, आप कैसे कैसे पॉइंट्स लिख सकते हो। वैसे वैसे पॉइंट्स लिख कर आ जाना। पाँच दस मार्क्स का क्वेश्चन है, सेम मोबाइल क्रेच के बारे में थोड़ा बहुत कुछ लिखना हो कि मोबाइल क्रेच अच्छी पोषण के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा के लिए बच, छोटे बच्चों को क्या कहते हैं, अच्छी सर्विसेज सेवाएं प्रोवाइड करती है। मोबाइल क्रेच बच्चे के ग्रोथ में बहुत मदद करती है क्योंकि उनको पर्याप्त भोजन मिलता है, स्वास्थ्य की देखभाल होती है, वहाँ पर खेल खेल में बहुत सी चीज़ें सिखा दी जाती हैं। इंट्रोडक्शन लिख दिया, इंट्रोडक्शन लिख दिया, उसके बाद पांच पॉइंट्स लिखोगे आप। आपको पता है ना दस मार्क्स क्वेश्चन में हम ऐसे ही करते हैं। पहला पॉइंट, मोबाइल क्रेच के कर्मचारियों को बहुत ही भीषण कठोर परिस्थितियों में बच्चों की सभी आवश्यकताओं को पूरा करना पड़ता है। मोबाइल क्रेच के जो कर्मचारी होते हैं उनको बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशंस में बच्चों की जितनी भी नीड्स हैं सबको पूरा करना पड़ता है। प्राय केंद्र इतने सुदूर निर्माण स्थलों में स्थित होते हैं जहां परिवेश के नाम पर केवल रोड़े, पत्थर, रेत तथा लोहे के छड़ी होती हैं। अब एक बात बताओ, ये मोबाइल क्रेच संस्था होती क्या है? <coughs> एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रही हूँ, समझ लेना। ये ना वहां पर जहां पर भी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा होता है ना, तो वहां पर आपको पता है कंस्ट्रक्शन लेबरर्स होते हैं। अब उन कंस्ट्रक्शन लेबरर्स के जो बच्चे होते हैं उनके लिए ये मोबाइल क्रेच बनाया जाता है। जो भी कॉन्ट्रैक्टर होता है या कंस्ट्रक्शन जो करवा रहा है काम, कंस्ट्रक्टर है, वो इन मोबाइल क्रेच की सेवाएं स्टार्ट करवाता है। तो जो भी उन कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के जो भी बच्चे हैं वो उस मोबाइल क्रेच में रहते हैं, वहाँ उनको खाना मिलता है, उनकी देखभाल की जाती है, थोड़ी बहुत उनको खेल खेल में चीज़ें सिखा दी जाती हैं। ये कहाँ पर होते हैं? जहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा होता है। तो हमने अपने पहले पॉइंट में क्या बताया कि उनको बहुत ही कठोर परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है, वहाँ पे रोड़े, पत्थर, रेत सब होते हैं। क्यों? क्योंकि वो कंस्ट्रक्शन साइट होती है, वहां पर काम चल रहा होता है। पहला पॉइंट। दूसरा, सारी माताएं काम पर जाती हैं, इसलिए या तो वे इतनी व्यस्त होती हैं या तो वे बच्चों की शिक्षा के प्रति इतनी अंतहीज होती हैं कि वह इसके बारे में चिंता ही नहीं करती कि बच्चे को प्रतिष्ठित केंद्र में जाना है। अब माताएं हैं, ये मैं दूसरा पॉइंट बता रही हूँ, फर्स्ट पॉइंट बता दिया। माताएं हैं वो अपने कामकाज में इतनी बिजी होती हैं, फटाफट सुबह उठी काम में चली गई, ध्यान ही नहीं देती कि बच्चे को मुझे अपनी मोबाइल क्रेच में भेजना है, या फिर वो महत्व ही नहीं समझती कि बच्चे को भेजेंगे ऐसे ही वो क्या पढ़ेगा नहीं पढ़ेगा, तो इस चीज को ध्यान ही नहीं देती। तो इसलिए बाल देखभाल कार्यकर्ता प्रतिदिन बच्चों को उनके घर से ले जाते हैं, इसलिए बाल देखभाल कार्यकर्ता जो होते हैं वो उन बच्चों को उनके घर से लेकर जाते हैं। इसका लाभ यह होता है कि कर्मचारी प्रतिदिन औपचारिक रूप से माताओं से मिलते हैं। ये दो पॉइंट हो गए कि वो देखभाल वाले कार्यकर्ता बच्चों को घरों से लेकर जाते हैं। अब तीसरा देख लो, तीसरा भी इसी से इंटरलिंक्ड है। कर्मचारी प्रतिदिन अनौपचारिक रूप से माताओं से मिलते हैं और उनकी वर्तमान समस्याओं के बारे में जानकर उन्हें सुलझाने में उनकी मदद करते हैं। अब कार्यकर्ता घर पर आया तो उनसे पूछ लेगा, ये मैं आपको थर्ड पॉइंट समझा रही हूँ। माता पिता के घर पे आया, अनौपचारिक तरीके से पूछ लेगा कि उनको क्या क्या दिक्कत आ रही है, बच्चों से रिलेटेड क्या दिक्कत आ रही है, और उनकी समस्याएं देने में हल कर देगा। हो गए तीन पॉइंट। चार, चौथा सुन लो। निर्माण स्थल पर मजदूर परिवार आते जाते रहते हैं, इस कारण हर महीने नए बच्चे कार्यक्रम में शामिल होते हैं। अब जो कंस्ट्रक्शन साइट है वहां पर मजदूर, कभी नया मजदूर आ रहा है, कभी पुराना जा रहा है, तो उनके बच्चे भी आ जा रहे हैं, तो हर बार नए नए बच्चे आते रहते हैं। <coughs> तो उन हर नए बच्चों की उनकी नीड्स को कार्यकर्ताओं को पूरा करना होता है। चार पॉइंट्स हो गए। पांचवा देख लो, कार्यकर्ताओं का सारा प्रशिक्षण केवल कार्यकाल के दौरान मिलता है और घर पर सैद्धांतिक पक्ष के बारे में पढ़ाई करने का उन्हें समय नहीं मिलता। जो भी बच्चे मोबाइल क्रैच में आ रहे हैं, क्रैश में आ रहे हैं, वो बस वहीं पर जो पढ़ते हैं पढ़ते हैं, घर पे उनको कोई मदद नहीं मिलती या घर पे जाके उनको कोई कुछ नहीं पढ़ाता। तो वो पूर्ण तरीके से वहां के कार्यकर्ताओं, टीचर्स पर वो होते हैं, डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, तो ये भी हो गया। तो फिर यहाँ पर कार्यकर्ताओं को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। एक पॉइंट एक्स्ट्रा बता रही हूँ, अगर पेपर में कुछ भूल जाओ तो। विषय वस्तु की अभिवृद्धि तथा कौशलों की समृद्धि के लिए प्रशिक्षण एक सतत प्रक्रिया है। बच्चों को उच्च कोटि की देखभाल, सहायक और उपाय देने का सुनिश्चित होता है। इस मोबाइल क्रेच में जो कार्यकर्ता होते हैं, टीचर्स होते हैं, वो मेक श्योर करते हैं कि बच्चे को सुरक्षित एनवायरनमेंट दें, प्रॉपर तरीके से देखभाल करें, अगर उनकी पोषण से रिलेटेड कोई नीड्स हैं वो फुलफिल करें, पढ़ाई से रिलेटेड नीड्स हैं वो फुलफिल करें, अनौपचारिक तरीके से उनको बहुत सी चीज़ें सिखा दें। छह पॉइंट्स हो गए, दस मार्क्स का क्वेश्चन हो गया आपका यहाँ पर कंप्लीट। इस हिसाब से आपका पहला क्वेश्चन बीस नंबर का हो गया कंप्लीट। इस हिसाब से आंसर लिख कर आओगे तो कभी मार्क्स नहीं कटेंगे। ठीक है, चलो फिर देख लो सेकंड क्वेश्चन।
सेकंड क्वेश्चन, प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित विचारों के शैक्षिक दर्शन की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। अब जब मैं अपने क्रैश कोर्स वाले बच्चों को पढ़ा रही थी तो मैंने उनको कहा था कि शैक्षणिक दर्शन वाले पांच ऐसे हैं जिनके बारे में पूछ लिया जाता है, कभी कोई पूछ लेगा कभी कोई पूछ लेगा, तो आपको पांचों पता होना चाहिए। जैसे कि हमने आपको बताया था, पहला मारिया मोंटेसरी, दूसरा फ्रॉबेल, तीसरा ताराबाई मोदक, चौथा गांधी जी, पांचवा टैगोर जी, रविंद्रनाथ टैगोर जी। अब इन पांचों में से आपके पेपर में से कभी भी कोई तीन पूछ लेते हैं, दो पूछ लेते हैं, एक पूछ लेते हैं। अब आप जैसे यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर उन्होंने पूछ लिया मारिया मोंटेसरी और फ्रॉबेल। मैंने आपको पहले ही कहा था, देखो यही पांच है जिनमें से कोई ना कोई पूछ लेते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन पांचों को अच्छे से कर लेना। मैंने क्रैश कोर्स में बच्चों को प्रॉपर नोट्स दिए हैं पांचों के लिए, तो जो भी क्वेश्चन आए आप उसके बारे में लिख सकते हो। चलो हम यहाँ पे बता देते हैं मारिया मो-, मारिया मोंटेसरी के बारे में। मारिया मोंटेसरी जी ने क्या प्रारंभिक बाल्यावस्था में योगदान दिए हैं या क्या चीजें हैं वो देख लो। दस मार्क्स का मारिया मोंटेसरी के बारे में लिखना है, दस मार्क्स का फ्रॉबेल के बारे में लिखना है। पहले मारिया मोंटेसरी जी का देख लो। स्टार्ट करेंगे छोटी सी इंट्रोडक्शन के साथ। शाला पूर्व बच्चों के लिए उन्होंने एक ऐसी शिक्षा प्रणाली प्रस्तुत की जो अब प्रणाली ना रहकर शिक्षा के समतुल्य बन चुकी है। यहाँ पर क्या कह रहे हैं, उन्होंने शिक्षा का ऐसी प्रणाली, जो प्री स्कूल के लिए उन्होंने ऐसी प्रणाली प्रस्तुत की कि जो अब शिक्षा का ही महत्व बन चुकी है, शिक्षा की ही विधि बन चुकी है कि अब उस, उसी विधि से बच्चों को पढ़ाया जाता है। मारिया मोंटेसरी की, फिर आप हेडिंग डाल देना, मारिया मोंटेसरी की शिक्षण विधियां तथा शैक्षिक दर्शन, कि उनकी क्या शिक्षण की विधियां थी और क्या-क्या शैक्षिक दर्शन थे। पहला पॉइंट, दस मार्क्स का क्वेश्चन है, पांच पॉइंट्स इनमें भी इनफ होंगे। एक इंट्रोडक्शन छोटी सी लिख देना और पांच पॉइंट्स लिख देना। पहला पॉइंट, मोंटेसरी का विश्वास था कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो बच्चे के व्यक्तित्व को पूरी तरह से व्यक्त करने में सहायक हो। मोंटेसरी जी का मानना था कि शिक्षा ऐसी हो जो बच्चे की पर्सनालिटी को पूरी तरह से उभार पाए, उसकी पर्सनालिटी को निखार पाए, वो होनी चाहिए शिक्षा। इसके अंदर की एक्सप्लेनेशन सुन लो। बच्चे को समुचित वातावरण प्रदान करना चाहिए ताकि बच्चा अपनी संपूर्ण क्षमताएं अभिवृद्ध व विकसित कर सके। हम बच्चे को अच्छा वातावरण प्रोवाइड करेंगे ताकि बच्चा अपनी संपूर्ण क्षमताओं को विकसित कर सके। चलो फिर दूसरा पॉइंट देख लो। अब अध्यापक की कार्यनीति प्रत्येक बच्चे के विकासात्मक स्तर, रुचियों और जरूरतों के अनुरूप होनी चाहिए। अब क्या कह रहे हैं, टीचर की जो टीचिंग स्ट्रैटेजीज हैं वो बच्चे की क्या विकासात्मक स्तर हैं, क्या इंटरेस्ट है, क्या नीड्स हैं, उनके अकॉर्डिंग होना चाहिए। क्योंकि हम टीचिंग पर ना फोकस करके लर्निंग पे फोकस करते हैं कि जो सीखने वाला बच्चा है उसकी क्या जरूरतें हैं। एक्सप्लेनेशन भी सुन लो। उनका मानना था कि प्रत्येक बच्चा अलग होता है और उनकी वृद्धि भी अलग-अलग तरीके से होती है, इसलिए अध्यापक को प्रत्येक बच्चे की प्रगति का ध्यान रखना चाहिए। हर बच्चा अलग-अलग होता है, आपने पढ़ा है ना विकास के सिद्धांतों में इंडिविजुअल डिफरेंसेस, सब बच्चे अलग-अलग तरीके के होते हैं, तो उनको पढ़ाने का तरीका भी अलग-अलग होगा, उनके प्रगति के स्तर भी अलग-अलग होंगे, तो आपको उन सब का ध्यान रखना है। तीसरा पॉइंट सुन लो। उनके अनुसार शारीरिक रूप से दंड और भौतिक इनाम देना गलत है। उनके हिसाब से जो हम बच्चों को पनिशमेंट देते हैं या फिर प्राइजेस ऐसे देते हैं, टॉफी दे दी, चॉकलेट दे दी, ये गलत है। क्यों गलत है? एक्सप्लेनेशन सुन लो। देख रहे हो आप, हर पॉइंट के साथ मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे रही हूँ। आपको ये सारी बातें अगर पेपर में आ गया तो लिख कर आना है, साथ साथ नोट्स बनाते रहना। दंड से बच्चा जबरदस्ती कुछ प्रयास करने के लिए मजबूर हो जाता है, जबकि उसकी खुद की इच्छा नहीं होती, मतलब वो अंदर से मोटिवेटेड नहीं होता, बस दंड के चक्कर में वो करने लग जाता है काम। तो ये असली तरीका नहीं है शिक्षा का। भौतिक इनाम अस्वाभाविक प्रोत्साहन है। भौतिक इनाम जो हम देते हैं वो बस एक्सटर्नल मोटिवेशन है कि बच्चा टॉफी के लालच में करता रहेगा कि मैं ये काम कर लूंगा तो मुझे चॉकलेट मिल जाएगी, कल को चॉकलेट ना मिली तो क्या वो, वो फिर काम करना भी बंद कर देगा। तो आपको उसको अंदर से प्रोत्साहित करना है कि उसका खुद की इच्छा हो, खुद का मन हो। मोंटेसरी जी ये मानती थी। तीन पॉइंट्स हो गए। फोर्थ पॉइंट, मोंटेसरी का मानना था कि इंद्रियां ज्ञान का द्वार है। मोंटेसरी जी का मानना था जो हमारे सेंसेस हैं यही ज्ञान को अर्जित करने का, ज्ञान को लेने का डोरवे हैं। कैसे? एक्सप्लेनेशन सुन लो। उन्होंने इस बात की ओर भी संकेत किया कि प्रारंभिक वर्षों में इंद्रियां बहुत सक्रिय होती हैं। उन्होंने ये भी बताया कि बच्चे के स्टार्टिंग ईयर्स में सेंसेस बहुत एक्टिव होती हैं और इस अवधि में बहुत कुछ सीखता है। बच्चे देखकर चीज़ें सुने सीखेंगे, सुनकर सीखेंगे, टच करेंगे, टेस्ट करेंगे, जो भी उस एक्टिविटी क्रिया सत्र की नीड है उस हिसाब से वो इंद्रियों के थ्रू सीखेंगे। तो आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा इंद्रियों के थ्रू सिखाओ, दिखाओ चीज़ों को, सुनाओ, बुलवाओ, टच करवाओ। चौथा पॉइंट हो गया। पांचवा सुन लो।
मोंटेसरी ने छोटे बच्चों के स्कूल को, स्कूल को बाल सदन का नाम दिया। मोंटेसरी ने जो छोटे बच्चों के स्कूल थे उनको क्या नाम दिया? बाल सदन। सदन में बच्चों के लिए आयोजित होने वाली क्रियाओं के का लक्ष्य बच्चों का सर्वांगीण विकास था। अब सदन में बच्चों का मेन, हमारा मेन लक्ष्य क्या था कि हम बच्चों का सर्वांगीण विकास कर पाए, ओवरऑल डेवलपमेंट करवा पाए। पांच पॉइंट्स हो गए। मैं आपको छठवां एक और पॉइंट बता देती हूँ, पेपर में अगर एक आधा याद ना आए तो, या याद हो भी तो छह लिख कर आ जाना। मोंटेसरी क्रियाएं एक क्रमबद्ध रूप सरल से कठिन की ओर व्यवस्थित हैं। मतलब मोंटेसरी की जो क्रियाएं हैं वो इजी टू डिफिकल्ट की तरफ बढ़ती हैं। पहले इजी करवाओ फिर धीरे धीरे डिफिकल्ट की तरफ बढ़ो। बच्चों को स्वयं खोज करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। उनका मानना था कि बच्चों को स्वयं खोज करने के लिए प्रोत्साहित करो। बच्चों को स्वयं संकल्पनाओं को समझने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए कि बच्चे खुद चीज़ों को इमेजिन करें, उसको समझें और फिर समझाएं। ये सब करना चाहिए। दस छः पॉइंट समझा दिए, इंट्रोडक्शन समझा दी, सारी की सारी एक्सप्लेनेशन कर दी। दस मार्क्स का क्वेश्चन इस तरीके से अटेंड होता है। ठीक है, चलो फिर आ जाओ अगले पे। अगला क्या है? अगला उन्होंने पूछा है फ्रॉबेल के बारे में। फ्रॉबेल का भी सुन लो। फ्रॉबेल का भी क्या करोगे, पहले छोटी सी आप दोगे इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन देने के बाद आप दोगे उनके पॉइंट्स। यहाँ पर हमने ऊपर वाला तो कर लिया था, अब आ जाओ फ्रॉबेल पे। फ्रॉबेल के विचार में बाल्यावस्था मात्र वह अवस्था नहीं है जिसमें बच्चे व्यव-, व्यवस्था के लिए तैयारी करते हैं, बल्कि अपने आप में मूल्य होता है और इनकी अपनी निजी सृजनात्मकता होती है। उन्होंने बोला, फ्रॉबेल जी ने बोला कि बाल्यावस्था, चाइल्डहुड सिर्फ ये नहीं है कि वो बच्चे बड़े होके अडल्ट होंगे, काम करेंगे, नहीं, बाल्यावस्था का अपना एक महत्व है, अपनी एक क्रिएटिविटी है कि मतलब बाल्य अवस्था के कुछ अपने फीचर्स हैं जो कि बच्चा अडल्टहुड में नहीं सीख सकता, उसको चाइल्डहुड के दौरान ही सीखने जरूरी है। इसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, फ्रॉबेल जी ने किसके फाउंडर हैं? किंडरगार्टन सिस्टम के, जो आज भी हमारी नर्सरी में किंडरगार्टन सिस्टम का कॉन्सेप्ट फॉलो होता है, ये फ्रॉबेल जी ने दिया है। ओके, चलो फिर पॉइंट्स देख लो, इंट्रोडक्शन समझ ली। पहला पॉइंट, फ्रॉबेल ने किंडरगार्टन के मूल्य सिद्धांतों पर विचार करके उसमें उपयोगी होने वाली प्रथम सामग्रियां तैयार की। मैंने आपको बता दिया फ्रॉबेल जी फाउंडर है किंडरगार्टन सिस्टम के।
तो उन्होंने इस किंडरगार्टन सिस्टम में क्या बेसिक प्रिंसिपल्स होंगे, मूल सिद्धांत फॉलो करे जाएंगे कि बच्चों को किस तरह से पढ़ाना है, किन खेल सामग्रियों का यूज़ करना है, कैसे कैसे पढ़ाने के तरीके अच्छे होंगे, उन सब की एक विचार करके उन्होंने क्या तैयार की, एक पूरा का पूरा प्लान तैयार किया कि उपयोग ये ये होना चाहिए, ये ये सिद्धांत होने चाहिए, ये सारी बातें उन्होंने बताई। ठीक है, दूसरा सुन लो। उन्होंने प्ले गिफ्ट्स, प्ले सॉन्ग्स, नाटकीकरण और कहानियों को बढ़ावा दिया। उन्होंने किस चीज़ को कॉन्सेप्ट का दिया, उनके कॉन्सेप्ट में फोकस था कि बच्चों को प्ले गिफ्ट्स दिए जाएं, प्ले सॉन्ग्स चलाए जाएं, नाटकीकरण के थ्रू बच्चा नाटक करके सीखे, कहानियां सुन सुन के सीखे, इस चीज़ पे उन्होंने फोकस करा। तीसरा, बाजार में, इसी के अंदर आ जाएगा अभी ये नहीं जो अभी मैं बता रही हूँ ना, सेकंड के अंदर ही आ जाएगा। बाजार, उसकी एक्सप्लेनेशन है ये। बाजार में उपलब्ध खेल और अन्य शैक्षिक उपकरण घनिष्ठ रूप से उनके ही सिद्धांतों पर आधारित हैं। हमारे मार्केट में जितने भी हमें प्ले मटेरियल्स मिलते हैं किंडरगार्टन के लिए, वो इनके प्रिंसिपल्स पर ही बेस्ड हैं। ठीक है, आ जाओ फिर तीसरे पॉइंट पे। फ्रॉबेल के अनुसार अध्यापिका को निष्क्रिय होकर नहीं बैठना चाहिए। फ्रॉबेल के अनुसार ये नहीं है कि टीचर बस जाके शांति से बैठ गई। गिफ्ट और खेल सामग्री के साथ बच्चों के साथ क्रियाएं करनी चाहिए। फ्रॉबेल जी के अकॉर्डिंग टीचर को बच्चों के साथ प्ले गिफ्ट्स के साथ, बाकी सब सामग्री के साथ टीचर को भी सक्रिय रहना चाहिए, एक्टिव रहना चाहिए। चौथा पॉइंट देख लो, अब यहाँ पर आ गया चौथा। फ्रॉबेल के अनुसार बच्चा शैक्षिक सिद्धांतों का एकमात्र स्रोत है और अध्यापक का कार्य है बच्चों के प्रकृति के अनुकूल कार्य करना। मतलब बच्चों को क्या चीजें पढ़ानी है वो बच्चा उसी का स्रोत है। हमें बच्चे की नीड्स, बच्चे की जो भी ज़रूरतें हैं उसके हिसाब से उसे पढ़ाना है ताकि वो अच्छे से सीख पाए। फोकस किस पे करना है, बच्चे की लर्निंग पे। अब फिफ्थ पॉइंट देख लो। फ्रॉबेल द्वारा बनाई गई सामग्रियां। फ्रॉबेल ने किन किन सामग्रियों को बनाया था? खेल गीतों को गाओ, खेल वृत्त में विभिन्न शैक्षिक खेलों को खेलना, मतलब आपको ऐसे गेम्स खिलाना जिसका एजुकेशनल रोल हो। एक दूसरे का हाथ पकड़कर खेलना, हाथ पकड़कर खेलेंगे तो सोशल डेवलपमेंट होगा, एक दूसरे से अच्छी उनकी सोशल बॉन्ड बनेगी। उसके बाद एक अगर आप एंड में निष्कर्ष लिखना चाहो निष्कर्ष लिख देना, या फिर सिक्स पॉइंट करके लिख देना, सिक्स पॉइंट बता रही हूँ। इस प्रकार Friedrich Wilhelm August Froebel, Froebel ji का पूरा नाम बता रही हूँ, फ्रेडरिच विलियम अगस्त फ्रॉबेल का प्रारंभिक बाल्यावस्था में बहुत ज्यादा योगदान था। अब इतनी सारी चीजें उन्होंने दी हैं, किंडरगार्टन का कॉन्सेप्ट दिया, खेल सामग्री दी जो अभी तक यूज हो रही है, तो बहुत बड़ा योगदान तो होना ही था।
किंडरगार्टन जर्मन भाषा का शब्द है। किंडरगार्टन कौन सी भाषा का शब्द है? जर्मन का, जिसका अर्थ है बच्चों का बगीचा, मतलब बच्चों का बगीचा। फ्रॉबेल को बच्चे और पौधों में समानता लगी, अन्य प्रकार की खेल सामग्रियां उनकी ही then है। फ्रॉबेल को बच्चे पौधे की तरह लगे। पौधे की तरह कैसे लगे? जैसे हम कोई बीज बोते हैं, मान लो यहाँ पर आ गए हम, हमने एक ऐसे मान लो जब बीज बोया, जब हम उसकी केयर करेंगे, प्रॉपर उसको पानी देंगे, तभी तो वो ट्री में बनेगा ना। ट्री बनने के लिए उसको अच्छे एक्सपीरियंसेस की नीड होती है। तो वही बात है, अगर छोटा बच्चा है, अगर हम उसको अच्छे एक्सपीरियंसेस देंगे, उसकी देखभाल करेंगे, तभी वो बड़ा होकर अच्छा इंसान बन पाएगा, किसी चीज को करने में सक्षम होगा। इसलिए उनको बच्चे और पौधे में समानता लगी। दस मार्क्स का क्वेश्चन इंट्रोडक्शन और छह पॉइंट्स विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन हो गया आपका सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट। बताओ कुछ डिफिकल्ट था? कुछ भी डिफिकल्ट नहीं था अगर अच्छे से पढ़ा हुआ है तो। चलो फिर अब थर्ड क्वेश्चन देख लो। उन विशेषताओं व लक्षणों का वर्णन कीजिए जिनके आधार पर आप पहचान कर सकते हैं कि बच्चे को मानसिक मंदता है। मतलब आपको उन विशेषताओं को, उन लक्षणों का वर्णन करना है <coughs> जिससे कि आप पहचान कर पाओगे कि हाँ भाई ये बच्चा मानसिक रूप से मंद है। मानसिक <coughs> I am so sorry, दस मार्क्स का क्वेश्चन है। आप क्या करोगे, पहले थोड़ा सा बता देना कि मानसिक रूप से मंदता क्या होती है और उसके बाद उसके विशेषताएं या लक्षण बता देंगे। मानसिक रूप से मंद बच्चा वो होता है जिसकी मानसिक रूप से मंद बच्चा वो होता है जिसकी मानसिक रूप से मेंटल एबिलिटीज थोड़ी नॉर्मल बच्चे से कम होती है, जिसने जिसकी सोचने की, दिमाग को यूज करने की, अलग-अलग चीज़ों में यूटिलाइज करने की क्षमता बाकी नॉर्मल बच्चों से कम होती है, उसको हम मानसिक रूप से मंद बच्चा कहते हैं। इसके प्रॉपर मांग <coughs> मानदंड होते हैं कि मान लो बच्चे का आईक्यू इतने से कम है तो वो मानसिक मंदता के अंदर आ जाता है। सिंपल सी टर्म्स सिंपल सी टर्म्स में कहें तो मानसिक मंदता वाले बच्चे की बौद्धिक काम करने की क्षमता स्थायी रूप से कम होती है। बस इतना बता देना इंट्रोडक्शन में, और फिर आ जाना अपने विशेषताओं और लक्षणों में। मैंने बच्चों को क्रैश कोर्स में बताया था ना, यहाँ पे ऐसे मान लो लिख दिया मंद बुद्धि के बच्चे की पहचान और तीन एक माइंड मैप सा बना दिया, बच्चे का बाह्य स्वरूप, दूसरा बच्चे का व्यवहार, तीसरा विकास के मानदंड। अब इन तीनों को एक्सप्लेन करेंगे। पहला देख लो, बच्चे का बाह्य स्वरूप। बच्चे की फिजिकल अपीयरेंस को देखकर ही हमें पता चल जाता है कि ये मंद बुद्धि वाला बच्चा है। मानसिक रूप से मंद बच्चों को सिर का सिर बहुत बड़ा या बहुत छोटा होता है, आंखें तिरछी होती हैं, जीभ बाहर होती है।
गंभीर और अति गंभीर रूप से मंद बच्चे तुरंत ही अपने बाह्य स्वरूप के कारण पहचाने जाते हैं। गंभीर और अति गंभीर रूप से जो मंद बच्चे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा लेवल के जो होती है उनकी सेवरिटी होती है कि वो बहुत ज़्यादा मानसिक मंदता से प्रभावित होते हैं, तो वो तो अपनी पहचान से, फिजिकल अपीयरेंस से ही पता चल जाता है कि हाँ ये बच्चा मानसिक रूप से मंद है। आंखें तिरछी होंगी, जीभ बाहर होगी, सिर बहुत बड़ा या <coughs> छोटा होगा। बच्चे का व्यवहार, अब बच्चे के व्यवहार से भी हमें पता चल जाता है कि वो मानसिक रूप से मंद है या नहीं। मानसिक रूप से मंद बच्चे निर्देशकों को सफलता से नहीं समझते, उसे समझने के लिए बार-बार बताना पड़ता है। <coughs> ये मैं आपको दूसरा बता रही हूँ, बच्चे का कैसे व्यवहार से आपको पता चलेगा कि मानसिक रूप से मंद है। बट मानसिक रूप से मंद बच्चे इंस्ट्रक्शंस, निर्देशकों को सरलता से नहीं समझते, उनको बार-बार समझाना पड़ता है। उनको वे- <coughs> उनको व्यवहार संबंधी समस्याएं भी हो सकते हैं, जैसे कभी भी आक्रामक व्यवहार करने लग जाएंगे, गुस्सा करने लग जाएंगे, चीजें फेंक देंगे। अब उनके शारीरिक लक्षण भी सुन लो साथ-साथ। एक साथ दोनों बाहें ना हिला पाना, वो एक साथ दोनों बाहें नहीं हिला पाते। अपर्याप्त संतुलन, बच्चा बार-बार गिर जाता है, उनका पूरी बॉडी पे प्रॉपर बैलेंस नहीं होता। छोटी चीजें पकड़ने में दिक्कत, छोटी चीजें नहीं पकड़ पाता क्योंकि उसके हाथों में कंट्रोल, कोऑर्डिनेशन सही नहीं होता। <coughs> सो सॉरी। थर्ड, विकास के मानदंड। अब यहाँ पर आ गए विकास में के मानदंड से आपको कैसे पता चलेगा। विकास के मानदंड मानसिक रूप से मंद बच्चों में देर में दिखाई देते हैं। इन बच्चों की वृद्धि उसी गति से नहीं होती जिस गति से अन्य बच्चों की होती है। उदाहरण देख लो, अगर 12 से 18 महीने का सामान्य बच्चा कुछ शब्दों का प्रयोग कर पाता है तो मानसिक रूप से मंद बच्चा उसे 35 से 40 महीने में बोल पाता है। तो मतलब उसकी डेवलपमेंट लेट हो रही है ना नॉर्मल बच्चे के हिसाब से, तो आपको पता चल जाएगा। 10 मार्क्स का क्वेश्चन था, पहले मानसिक मंदता के बारे में थोड़ा सा बता देना, विशेषताएं और लक्षण ऐसे ऊपर लिख देना, उसके बारे में तीन वो तीन हेडिंग्स दे देना। तीन हेडिंग्स मेन मेन क्या थी, एक था बच्चे के बाह्य स्वरूप, बच्चे का व्यवहार और तीसरा विकास के मानदंड। और फिर इन तीनों को नीचे लिखकर उनको प्रॉपर एक्सप्लेन कर देना एग्जाम्पल्स के साथ। हो गया आपका 10 मार्क्स का क्वेश्चन कंप्लीट। कितना आसान क्वेश्चन था ना। ख पार्ट, श्रव्य दोष वाले बच्चे।
के साथ खेल क्रियाएं आयोजित करते हुए शाला पूर्व अध्यापक को जिन पहलुओं को ध्यान में रखना चाहिए उनमें से पांच पहलुओं की जानकारी दीजिए। जिस बच्चे को सुनने में प्रॉब्लम है, वह क्या कहते हैं कि वो हियरिंग इम्पेयर्ड है, उस बच्चे के साथ अगर आप खेल क्रियाएं आयोजित कर रहे हो तो आपको as a pre school teacher किन पहलुओं को ध्यान में रखना है, किन चीज़ों को ध्यान में रखना है ताकि वो बच्चा उससे <coughs> मैक्सिमम बेनिफिट ले पाए। ठीक है, फिर देख लो दस मार्क्स का क्वेश्चन है, आपको पता है हम इंट्रोडक्शन जरूर देंगे। इंट्रोडक्शन में लिख देना कि श्रव्य दोष वाला बच्चा वो बच्चा होता है जिसकी सुनने की क्षमता बा, सुनने की क्षमता बाकी नॉर्मल बच्चों से कम होती है या फिर उसको ऊंचा सुनाई देता है, मतलब जब आप बहुत जोर से बोलो उसे तब सुनाई देता है। हमने श्रव्य दोष वाले बच्चे के बारे में बता दिया। अब हम किन पहलुओं को ध्यान में रखेंगे, ऐसे लिख देना, शाला पूर्व अध्यापक निम्नलिखित पहलुओं को ध्यान में रखेंगी। अब देख लो पहलू, पहला यूज हियरिंग इन एड, मतलब आप ये ध्यान रखो, आपको पता है जो बच्चा श्रवण दोष वाला बच्चा होता है उसको सही से ध्यान नहीं देता, सुनाई नहीं देता, तो उसको सुनाई दे सही से उसके लिए कुछ उपकरण बने हुए हैं, जिसमें से एक उपकरण का नाम है हियरिंग एड, जो बच्चे के कान से लेके ऐसे सर के पीछे आपने देखा होगा ना, थोड़ा सा कुछ चिपका होता है, उसको कहते हैं हियरिंग एड। उसकी मदद से बच्चा सुन पाता है। तो आपको ये देखना है कि बच्चे ने हियरिंग एड लगा रखा है या नहीं, वो हियरिंग एड सही से काम कर रहा है या नहीं, पहली चीज ध्यान रखनी है, तभी वो बच्चा सुन पाएगा और जो भी आप क्रिया करवा रहे हो अच्छे से हो पाएगी। मैंने पॉइंट बता दिया, एक्सप्लेन आप कर सकते हो। मेक श्योर कि बच्चे ने हियरिंग एड लगा रखा है और वो प्रॉपर फंक्शनिंग में है, सही तरह से काम कर रहा है उसका हियरिंग एड। एक पॉइंट हो गया, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया वन पॉइंट। दूसरा, जोर से बोलो, क्योंकि श्रवण दोष वाला बच्चा है, नॉर्मल कई बार वो सुन नहीं पाता, अगर आप तेज बोलोगे तो उसको सुनाई दे जाता है, तो आपको उसको बोलने के लिए कि वो सही से सुने, सही से कार्य कर पाए, थोड़ा जोर से बोलो। तीसरा, भाषा समझने में बच्चे की मदद करो। आप जो भी कुछ बोल रहे हो, हो सकता है उसको सुनाई ना दे रहा हो, तो आप उसको भाषा समझाने की कोशिश करो। आप क्या कर सकते हो, आप शारीरिक क्रियाएं करके दिखा सकते हो, या फिर ऐसे वर्ड्स बोल रहे हो कि बच्चे का प्रॉपर उसको समझ आ जाए। मान लो आपने बोला एप्पल, आपने सामने बोर्ड पे लिख दिया एप्पल, अब बच्चा अगर वो उस एप्पल को सुन नहीं पाया, लेकिन बोर्ड पे जब आपने एप्पल लिख दिया तब तो वो देख लेगा ना, तो समझ जाएगा एप्पल की बात हो रही है। तो उसको भाषा समझने में मदद करो। चौथा, बोलने के लिए प्रोत्साहित करो या उसको बेसिकली मोटिवेट करो। अगर उसने कोई भी काम करा है, अच्छे से काम करा है, उसको मोटिवेट करो। Yes yes very good very good, बहुत अच्छा कर रहे हो। मतलब आपको उसको मोटिवेट करना है कि वो भी आपकी खेल क्रिया में सक्रिय रहे और अपना पार्टिसिपेशन दिखाए, लोगों से बातचीत करे, बोले। पांचवा, फोर्थ हो गया, प्रोत्साहित करो। पांचवा, पिक्चर्स एंड ड्राइंग्स दिखाओ। आप कोई भी कॉन्सेप्ट समझा रहे हो, हो, हो सकता है आप बोल रहे हो और उसको समझ ना आए, लेकिन क्या करो, आप उसको पिक्चर्स दिखा दो, ड्राइंग्स दिखा दो। पिक्चर्स ड्राइंग्स से वो देख देख कर चीजें समझ जाएगा। पांच पहलू पूछे हैं, मैं फिर भी आपको एक एक्स्ट्रा बता रही हूँ आपकी बेटर नॉलेज के लिए। छह, शारीरिक क्रियाएं करो, बॉडी लैंग्वेज, जेस्टर्स। खुश हो, अगर आप उसको शाबाशी दे रहे हो तो स्माइलिंग फेस बनाओ। ऐसे आपने देखा है स्माइलिंग फेस, जब आपकी टीचर आपको ऐसे स्माइलिंग फेस कहती है very good, you are a good child, तो आप फेस एक्सप्रेशंस दो, बॉडी लैंग्वेज यूज करो, जेस्टर्स यूज करो, ताकि आपका बच्चा आपको अच्छे से समझ पाए। ख पार्ट हो गया, ठीक है। दस मार्क्स का क्वेश्चन था। पहले श्रवण दोष के बारे में बता देना, पांच छह जितने पॉइंट्स याद आए उतने लिख देना। और इसमें तो जैसे स्पेसिफिकली पांच पूछे हुए हैं ना, तो पांच पॉइंट्स को ही अच्छे से एक्सप्लेन कर देना विथ एग्जाम्पल्स। थर्ड क्वेश्चन भी आपका हो गया। चलो फिर बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। बहुत ही इजी और बेसिक क्वेश्चन। अब इसमें कोई आपका रट्टाफिकेशन वाला काम नहीं था। क्यों रट्टाफिकेशन वाला काम नहीं था, देख लो क्यों रट्टाफिकेशन नहीं था। फोर्थ क्वेश्चन का क पार्ट दस मार्क्स का था। संचार की बच्चे से बच्चे की कार्यनीति के सिद्धांतों और इसमें शिक्षक की भूमिका का व्याख्या कीजिए। दस मार्क्स का था ना, मान लो पांच मार्क्स में आपको बच्चे से बच्चे कार्यनीति के सिद्धांत बताने हैं और पांच मार्क्स की शिक्षक की भूमिका बतानी है। ओके, आप सबको पता है कि संचार की बच्चे से बच्चे कार्यनीति क्या है, पता है ना, बस उसी को आप पॉइंट्स की फॉर्म में लिख दो। मैं आपको एक ओवरऑल बता रही हूँ कि बच्चे से बच्चे कार्यनीति इस नीति, इस सिद्धांत पर बेस्ड है कि बच्चों को एक दूसरे के साथ सीखने में मजा आता है, वो क्यूरियस होते हैं, मतलब उनको ना इच्छुक होते हैं नई नई चीजें सीखने की। मेरा बड़े भाई को ये आता है, मैं बड़े भाई से सीख लूंगा, मेरी बड़ी दीदी को ये आता है, मैं ब-, बड़ी दीदी से सीख लूंगा। मतलब हम कह सकते हैं कि ये इस सिद्धांत पर बेस्ड है। बड़ा भाई, मान लो ये बड़ा भाई या बड़ी बहन है, अगर हमने इसको कोई अच्छी बात सिखा दी तो ये घर जाकर अपने छोटे भाई या छोटी बहन को सिखा देगा। मतलब था तो ये भी बच्चा और था ये भी बच्चा, लेकिन ये क्या हो रहा है, फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन बच्चे के थ्रू बच्चे को ही हो रही है। तो ये क्या होगी, बच्चे से बच्चे की कार्यनीति। इसके सिद्धांत पूछे हैं, लिख देना।
बच्चे अपने स्वभाव से इच्छुक होते हैं नई नई चीज़ों को जानने के लिए। तो अगर हम एक बच्चे को कोई अच्छी चीज़ सिखा देंगे तो वो घर जाके सबको, बड़े सारे बच्चों को जा जाके बताता है। इससे जो भी हम मैसेज पहुंचाना चाहते हैं, डिलीवर करना चाहते हैं, वो अच्छे से आगे जाएगा। दूसरा लिख देना, चिल्ड्रन आर अ गुड, मतलब बच्चे एक संचार का बहुत अच्छा साधन है। क्यों? क्योंकि बच्चों को तो अगर मान लो आपने कोई बात बताई और उनको अच्छी लगी, वो घर जाके मम्मी पापा भाई बहन आस पड़ोस सबको जाकर बताएंगे, संचार हो जाएगा ना आपके मतलब का। तो ये भी सही है, ये भी इसका एक सिद्धांत है। ओल्डर चिल्ड्रन मतलब बड़े भाई बहन अपने छोटे भाई बहनों के लिए एज अ शिक्षक काम करेंगे। मतलब हमने बड़े भाई बहन को सिखा दिया कि बेटा चोरी करना गलत बात है, हमें अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए, हमें साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। अब ये बच्चा घर जाके अपने छोटे भाई को बताएगा चोरी करना गलत बात है, हमें साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, हमें पढ़ाई करनी चाहिए। तो बच्चे से बच्चे को फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन हो रही है। चौथा लिख देना, बच्चे खेल खेल में सीख जाएंगे। अब ये छोटे भाई बहन जब एक साथ घर में खेल रहे थे तो खेल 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 में ही इस बड़े भाई ने छोटे भाई को बहुत सारी चीजें सिखा दी। बच्चों को खेल खेल में पता भी नहीं चलता कि वो कितनी चीजें सीख जाते हैं। और बच्चे दूसरे बच्चों के साथ ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं टीचर के मुकाबले। टीचर के सामने वो शर्माते हैं, चीजें समझे नहीं तो पूछते नहीं है, लेकिन बच्चे बच्चे एक दूसरे से पूछ लेते हैं। तो आप ये प्रिंसिपल्स लिख देना। अब शिक्षक, शिक्षक की क्या भूमिका होगी, अब शिक्षक की भूमिका सुन लो। पहला कि जो टीचर है वो एज अ फैसिलिटेटर काम करेगा। फैसिलिटेटर मतलब जहां पर बच्चे को आपकी नीड है बस आप वही काम करोगे। ये नहीं कि हर जगह जाके बेटा तू जाके ये बोलियो, तू जाके वो बोलियो, तू ये करियो वो करियो, नहीं, बच्चे को खुद को करने दो और बस फैसिलिटेट करो। अगर जहां पर बच्चे को कहीं दिक्कत आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो आप सिर्फ उसकी वही मदद करोगे, हर जगह स्पून फीडिंग मत करो, क्योंकि बच्चे को खुद के अपने इमोशंस और तरीके निकालने दो। शिक्षक को ये ध्यान रखना है कि जो इन्फॉर्मेशन, जो बात, विचार बड़े बच्चे छोटे बच्चों को दे रहे हैं वो सही भी है या नहीं, ऐसी गलत इन्फॉर्मेशन तो नहीं फैलाई जा रही, इसका ध्यान रखना है। उस टीचर को तीसरा पॉइंट, अपने बच्चों की मदद करनी है, जहां उनको प्रॉब्लम आ रही है उनको समझाना है कि ये चीज़ क्या है, इसके क्या कॉजेस हैं, क्या कारण है, क्या फ़ायदा होगा। पांचवा, उनको मोटिवेट करना है। अगर बच्चे बाकी बच्चों को बता रहे हैं तो उसको कहो शाबाश, वेरी गुड, तुम तो बहुत ही अच्छे बच्चे हो, तुम तो बिग चाइल्ड हो, तुम तो टीचर की तरह काम कर रहे हो। तो ये क्या होगा, ये तरीका हो गया। पांच मार्क्स, दस मार्क्स का क्वेश्चन था, पांच मार्क्स में हमने सिद्धांत बता दिए, पांच मार्क्स में शिक्षक की भूमिका बता दी, पांच पांच पॉइंट, इस हिसाब से हमारा दस मार्क्स का क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। अब देख लो ख पार्ट, ये कैसे है, इस कार्यनीति के माध्यम से, कौन सी कार्यनीति, बच्चे से बच्चे के माध्यम से संप्रेषण के लिए उचित दो संदेश स्पष्ट कीजिए। अब ये चाइल्ड टू चाइल्ड जो कार्यनीति है, इसके माध्यम से आप कौन से ऐसे दो मैसेज डिलीवर कर सकते हो। पहले अब ये क्या लिखा हुआ है, टू प्लस टू, मतलब एक संदेश दो नंबर का, दूसरा संदेश दो नंबर का हो जाएगा। तो आप संदेश के साथ ना थोड़ा सा उसके बारे में लिख देना। पहला संदेश, खाना खाने से पहले हाथ धो। हमने बड़ों बच्चों को बता दिया कि खाना खाने से पहले हमें हाथ जरूर धोने चाहिए। नीचे लिख देना कारण, कारण करके रीजन लिख देना, क्योंकि हमें पता है आजकल कोविड, कोविड नाइन्टीन चल रहा है, बाहर कोरोना वायरस चल रहा है, उस पर कुछ भी कभी भी हम बाहर जाते हैं या किसी चीज़ को हाथ लगाते हैं तो कीटाणु होते हैं जो हमारे शरीर में आ जाते हैं। अगर हम गंदे हाथों से खा लेंगे तो वो हमारी बॉडी के अंदर चले जाएंगे और हमें बीमार कर देंगे, इसलिए हमें खाना खाने से पहले हाथ धोने चाहिए। अब ये बच्चे, बड़े बच्चे घर में जाके छोटे बच्चों को सिखा देंगे, ठीक है। दूसरा समझा सकते हो कि हमें साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। बड़े बच्चों को बता दिया, पहला मैसेज हो गया खाने से पहले हाथ धो, दूसरा मैसेज हो गया हमें साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। इसके नीचे भी कारण लिख देना, आपको कैसे करना है देख लो। यहाँ पर आपने लिखा खाना खाने से पहले हाथ धो, खाना खाने से हाथ धो के बाद नीचे आपने यहाँ पर लिखना है कारण, डॉट डॉट डालना और पूरे कारण को एक्सप्लेन कर देना। फिर ऐसे ही क्या करोगे, दूसरा आपने लिखा कि हमें साफ सफाई का ध्यान देना चाहिए, फिर आपने यहाँ पर लिख दिया कारण, ऐसे डॉट डॉट डाल के फिर उसको एक्सप्लेन कर दोगे। हमें साफ सफाई का ध्यान इसलिए रखना चाहिए क्योंकि अगर हम चाहते हैं कि हमारा स्वास्थ्य अच्छा बना रहे, हम बीमारियों से दूर रहें, हमें कोई दिक्कत ना आए, इसलिए हमें साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। अब ये जो बड़ा बच्चा होगा, यहाँ पर मान लो हम एक नया छोटा बच्चा बना देते हैं, ये है हमारा बड़ा बच्चा, ये घर जाके इसका छोटा भाई, छोटा भाई जो या बहन जो भी होगा इसको ये सारी चीजें समझा देगा, या और कोई बच्चा, और कोई बच्चा। ये देखो बच्चा एक, एक बड़ा बच्चा, उससे वो एक बच्चे, दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे, पांच बच्चे, छह बच्चे, जितनों को बताना चाहे बता सकता है। कितनी जल्दी ये इंफॉर्मेशन आगे बढ़ जाएगी। चार मार्क्स का क्वेश्चन था, ऐसे अटेंड कर लेना, ठीक है। समझ आ गया ना अच्छे से? ओके, देख लो ये ख पार्ट भी हो गया। अब ये देख लो, प्रभावी संचार सहायक सामग्री, प्रभावी संचार सहायक सामग्रियां बनाते समय ध्यान रखने योग्य सिद्धांत और संकेत कौन से हैं। देख लो छह मार्क्स का है तो छह मार्क्स के छह पॉइंट जरूर लिखना। अब ये कह रहे हैं कि जब आप कम्युनिकेशन एड्स बनाओगे जिसके थ्रू आप इस मैसेज को डिलीवर करोगे, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। पहला कि आपके संचार सहायक जो वो हैं सामग्री है वो सृजनात्मक हो, मतलब क्रिएटिव हो, कुछ अलग सी लगे। दूसरे लिख सकते हो कि वो आकर्षित हो, मैं मेन पॉइंट बता रही हूँ, अंदर आप लिख सकते हो आकर्षित हो, अट्रैक्टिव होंगी तभी तो वो बच्चों का या किसी का भी ध्यान खींच पाएंगी ना। तीसरा लिख सकते हो कि ना ज्यादा बड़ी हो ना ज्यादा छोटी हो, मतलब इजली हैंडी हो कि अगर आप कहीं और ले जाना चाहते हो, चार्ट है फोल्ड करके ले गए जहां पर लेकर जाना है, बहुत बड़े बड़े मॉडल होंगे तो आप उसको नहीं ले जा पाओगे, तो ईजिली कैरी कर पाओ आप। चौथा आप लिख सकते हो कि टाइम कंज्यूमिंग ना हो, लेस टाइम टेकिंग हो। लेस टाइम टेकिंग मतलब आप जल्दी से उनको बना पाओ। पांचवा, उस पर जो आपका मैसेज है साफ साफ समझ आना चाहिए। छठवां आप लिख सकते हो कि वो ज्यादा मतलब टाइम तक चले, मतलब एक बार आपने सहायक सामग्री बना ली, ये नहीं कि उसी टाइम खराब हो गई बस वेस्ट हो गई, नहीं, अगली बार आपको किसी बच्चे को समझाना है तब भी वो यूज होनी चाहिए, तो सृजनात्मक हो। उसके बाद क्या कहते हैं आकर्षक हो, वो क्या कहते हैं हैंडी हो, मतलब चार्ट जैसे आप कहीं भी ले जा सकते हो, टाइम कम लगे बनाने में, साफ साफ मैसेज लिखा हो सुंदर तरीके से, और वो जल्दी खराब ना हो। ये छह बातों का ध्यान रख सकते हो, इनको एक्सप्लेन भी कर सकते हो, वैसे तो मैंने साथ साथ कर दिया। छह मार्क्स का क्वेश्चन हो गया। चलो फिर आ जाओ फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। देख रहे हो कितना मतलब ऐसा क्वेश्चन नहीं है कि थ्योरी थ्योरी लिख के आ जाओ, आपको दिमाग लगाने वाला पेपर है ये। छह, केंद्र में प्रमस्तिष्क घात वाले, प्रमस्तिष्क घात वाले कौन होते हैं? सेरिब्रल पाल्सी वाले, शाला पूर्व बच्चे से निपटने और उसके विकास को बढ़ावा देने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए, वर्णन कीजिए। अब जो बच्चा जिसको सेरिब्रल पाल्सी है, प्रमस्तिष्क घात है, आप कैसे उसके विकास को बढ़ावा दोगे, शिक्षक को क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। दस मार्क्स का क्वेश्चन है, मेरे सब बच्चों को पता है कैसे अटेंड करना है। पहले बताएंगे प्रमस्तिष्क घात क्या होता है, सेरिब्रल पाल्सी क्या होता है, और फिर कैसे टीचर मदद कर सकती है। सेरिब्रल पाल्सी एक तरह की प्रॉब्लम है जिसमें कि बच्चे का बॉडी कंट्रोल, बॉडी पोस्चर खराब हो जाता है। हो सकता है उसकी टांगे सही से वर्क नहीं कर रही, सही से खड़ा नहीं हो पा रहा, सही से बैठ नहीं पा रहा, बॉडी का पूरा क्या कहते हैं संतुलन नहीं बन पा रहा, तो उस कंडीशन को कहते हैं प्रमस्तिष्क घात। बता दिया। अब देख लो यहाँ क्या बताओगे आप। सबसे पहले ना इस बच्चे को ना खाना खाने में बहुत प्रॉब्लम होती है, वो ना समझ नहीं, क्योंकि उसका बॉडी पे प्रॉपर कंट्रोल नहीं होता, तो वो जब भी कुछ खाना खाने लगता है ना उसके मुंह से बाहर गिर जाता है, उसका मुंह पे भी कंट्रोल नहीं होता, उसके जबड़े ऐसे खुले से रहते हैं, बाहर सामान गिरता रहता है। तो आपको क्या करना है, पहला काम बच्चे को खाना खाने में सहायता करनी है। आप पहले तो उसको ना कोई ऐसी चीजें दे दो, तरल पदार्थ दे दो, थोड़े गाढ़े तरल पदार्थ जैसे सूप दे दो, दूध दे दो। उसके बाद धीरे धीरे जब वो लेने लग जाए फिर उसको आप कहते हैं कुचली हुई चीजें, जैसे कुचला हुआ आलू दे दिया वो खा ले।
आपको ये ध्यान रखना है। दूसरा चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि आप बच्चे को निगलना सिखा रहे हो कि कैसे स्वेलो करना है। दूसरी बात कि आप बच्चे को निगलना सिखा रहे हो कैसे स्वेलो करना है। आप बच्चों को मुंह में रखा, उसको अंदर की तरफ लेकर जाना है ताकि वो अंदर जाए और गिरे नहीं। तीसरा आप बता सकते हो कि कैसे वो जब मुंह खुला रखते हैं तो कैसे बंद रखना है, उनको समझाओ अपने होठों को बंद करो और जहाँ कान है उसकी तरफ खींचो ताकि उनका मुंह बंद रहे और वो जो चीज़ें खा रहे हैं वो बाहर ना गिराएं। तीसरा, चौथा, उनको ना शौचालय में बहुत दिक्कत होती है, मान लो क्योंकि उनका पूरे बॉडी पे ना कंट्रोल सही नहीं होता, तो जब शौचालय की सीट पर बैठते हैं बैठ ही नहीं पाते या बैठ गए तो खड़े नहीं हो पाते, उनको बहुत दिक्कत होती है। तो आपको ऐसे उनके लिए कुछ चेंजेस करवाने हैं कि आप शौचालय में कोई ऐसी चीज़ रखवा दो जिसको पकड़ कर, जिसकी सपोर्ट के साथ वो खड़े या बैठ सकें। उनके माता पिता को समझाना है कि उनको स्वयं चीज़ें करने के लिए प्रोत्साहित करें कि बच्चा खुद धीरे धीरे अपना काम करे, उनको अपने ऊपर डिपेंडेंट नहीं बनाना। जितना हम अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाते जाएंगे ना, बच्चा और कमज़ोर होता जाएगा, तो उसको सिखाना है। पांच बता दिए, छठवां एक और बता रही हूँ। सिक्स, बच्चों को हाथों की क्रियाएं करवाने में सक्षम करवाना है, क्योंकि उनका ना जो बॉडी कंट्रोल होता है वो प्रॉपर नहीं होता। प्रॉपर क्यों नहीं होता? आप मान लो पकड़ा हाथ गिर जाएगा, टूट जाएगा, क्योंकि कंट्रोल ही नहीं है उनकी उंगलियों में, मांसपेशियों में। तो आपको धीरे धीरे बच्चों को इन क्रियाओं का सामंजस्य सिखाना है कि कैसे कंट्रोल करना है। अगर आपने हाथ में पेन पकड़ा है तो उसको कैसे पकड़े रखना है, गिराना नहीं है। बस ऐसे इंट्रोडक्शन और छह पॉइंट ऐसे एक्सप्लेन कर देना, हो गया आपका क्वेश्चन। अब आ जाओ इसके ख पार्ट पे। एक वर्षीय दृष्टि दोष वाली बच्ची के विभिन्न क्षेत्रों में विकास को बढ़ावा देने के लिए उनकी मां को आप पांच गतिविधियां सुझाइए। अब दृष्टि दोष दस मार्क्स का क्वेश्चन है, क्या करोगे? दृष्टि दोष के बारे में बताओगे पहले। दृष्टि दोष वह अक्षमता है जिसके कारण बच्चे की देश देखने की शक्ति कम होती है। दृष्टि दोष वाला बच्चा चीजों को प्रॉपर तरीके से नहीं देख पाता, उसको धुंधला दिखाई देता है या दूर की चीजें नहीं दिखाई देती बहुत ज्यादा, या फिर वो पूरा ही मतलब ब्लाइंड होता है और देख नहीं पाता। बता दिया आपने दृष्टि दोष क्या होता है, जिसकी देखने की क्षमता कमजोर होती है या फिर पूरा ही नहीं देख पाता। अब आपसे पूछा है ये इसके दृष्टि दोष का अलग अलग क्षेत्रों पे कैसा प्रभाव पड़ेगा। अलग अलग क्षेत्रों में सबसे पहले हमने ले लिया भाषाई विकास। भाषाई विकास पे उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा?
मान लो वैसे तो जो बच्चा होता है वो दूसरों को बोलते हुए देखता है ना तो सीख जाता है कि ये बोल रहा है माय नेम इज सिमरन, तो वो सीख गया माय नेम इज सिमरन, क्योंकि बोलते हुए देख रहा है ना। लेकिन दृष्टि दोष वाला बच्चा तो देख ही नहीं रहा, देख ही नहीं सकता कि कैसे बोल रहा है, लिप मूवमेंट क्या आ रही है, बॉडी पार्ट्स कैसे हो रहे हैं। तो उस बच्चे की जो भाषाई विकास होता है वो पीछे रह जाता है, धीरे रह जाता है, क्योंकि उसको सही तरीके से बोलना नहीं आ पाता। भाषाई विकास पर यह असर पड़ेगा। शारीरिक विकास, शारीरिक विकास पर वैसे तो ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता दृष्टि दोष वाले बच्चे का, क्योंकि उसकी फिजिकल डेवलपमेंट नॉर्मल तरीके से हो जाती है। लेकिन वो दृष्टि दोष वाला बच्चा क्या करते हैं, क्योंकि हम कहते हैं वो देख नहीं पा रहा तो ज़्यादा हम उसको चीज़ों को एक्सप्लोर नहीं करने देते। हम कहते हैं बेटा चोट लग जाएगी, यहीं बैठा रहे, यहीं सारा सामान उसको ला कर दे देते हैं। अगर हम बच्चे को खोजबीन करने का मौका नहीं देते तो उसके शारीरिक विकास पर बुरा प्रभाव पड़ेगा और वो सही से विकसित नहीं हो पाएगा। तीसरा देख लो, संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक विकास पर भी वैसा ही है, अगर बच्चा नई नई चीज़ें नहीं खेलेगा, हम उसके साथ इंटरैक्ट जैसे करते हैं, हम नॉर्मल बच्चे को तो कह देते हैं जा वहाँ से ये लेकर आ, वहाँ देख के आ क्या हो रहा है क्या नहीं, लेकिन जो दृष्टि दोष वाला बच्चा होगा उसको हम निग्लेक्ट करेंगे कि नहीं तू यहीं बैठा रहा, ऐसे ही चोट लग जाएगी, ऐसे ही कोई दिक्कत हो जाएगी, परेशानी हो जाएगी। तो जब आप बच्चे को सीखने के मौके ही नहीं दोगे तो उसका सृजनात्मक विकास के सॉरी संज्ञानात्मक विकास कैसे होगा, तो उस पर भी बुरा प्रभाव पड़ सकता है। ये आपके ऊपर है कि आप उसको कैसे टैकल कर रहे हो। चौथा, सामाजिक विकास, क्योंकि उसके बाकी फ्रेंड्स सारे बाहर जाके बैट बॉल खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, लेकिन वो अपने दृष्टि दोष की वजह से उनके साथ नहीं खेलने जा रहा, तो उसके फ्रेंड्स कम बनेंगे, लोगों से बातचीत कम होगी, तो उसके सामाजिक विकास पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। आप एक और लिख सकते हो संवेदनात्मक विकास, मतलब इमोशनल डेवलपमेंट, उस पर भी बुरा प्रभाव पड़ेगा। जब कोई उसको कह देगा कि तू तो मतलब देख नहीं सकता, तू हमारे साथ नहीं खेल सकता, या उसको बुरा लगेगा, सब बच्चे तो देख सकते हैं, मैं नहीं देख सकता, तो उसकी इमोशनल डेवलपमेंट पर भी प्रभाव पड़ेगा। आप देख रहे हो दस मार्क्स का क्वेश्चन आपको कैसे अटेंड करना है। सबसे पहले बता देना कि दृष्टि दोष वाला बच्चा क्या होता है, इंट्रोडक्शन। फिर मैंने आपको पांच एरियाज बता दिए, भाषाई विकास, शारीरिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास, संवेदनात्मक विकास। इन विकास के बारे में लिख के इनकी एक्सप्लेनेशन लिख दिए ना, और साथ साथ सबके उदाहरण लिख देना। दस मार्क्स का क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। लगता है आप इतना अच्छा क्वेश्चन अटेंड करके आओगे तो आपके मार्क्स कटेंगे? बिल्कुल नहीं। ये सारे क्वेश्चन ना जिन बच्चों ने क्रैश कोर्स ले रखा है या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स ले रखे हैं, उनको मैंने अच्छे से समझा रखे हैं। ये तो तुम मान लो तुम्हारी बस एक तरह की रिवीजन ही हो रही है इन टॉपिक्स की।
जिसको अगर किसी बच्चे को क्रैश कोर्स लेना हो या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स लेने हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल्स मिल जाएंगी वीडियो की, आप वहां से कांटेक्ट करके ले सकते हो। चलो फिर बढ़ते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ। संचार की विधि के रूप में भूमिका अभिनय, भूमिका अभिनय क्या होता है? रोल प्ले के लाभों व सीमाओं का सहित वर्णन कीजिए। मतलब आप उसकी एडवांटेजेस भी बताओ और डिसएडवांटेजेस भी बताओ। बहुत ही इजी टॉपिक है, नॉर्मल लैंग्वेज में लिखकर आ जाना, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, सुन लो अब। भूमिका अभिनय होता क्या है? What is role play? भूमिका अभिनय वो संचार की विधि है जिसमें हम किसी भी स्टोरी का, किसी भी कहानी के अलग-अलग कैरेक्टर्स, अलग-अलग पात्रों का अभिनय करते हैं। मान लो बच्चे रोल प्ले कर रहे हैं टीचर स्टूडेंट का, एक बच्चा टीचर बन गया, बाकी सारे स्टूडेंट बन गए, टीचर उनको होमवर्क दे रही है, बाकी बच्चे काम कर रहे हैं। डॉक्टर पेशेंट बन गए, एक बच्चा डॉक्टर बन गया, बाकी सारे बच्चे पेशेंट बन गए, डॉक्टर जो कह रहा है बच्चे वो फॉलो कर रहे हैं, दवाई ले रहे हैं, जो भी है। मतलब आप किसी और की भूमिका का अभिनय कर रहे हो, इनैक्ट करके दिखा रहे हो पूरी की पूरी सिचुएशन को। तो ये संचार का बहुत अच्छा तरीका है। मान लो हमें बच्चे को सिखाना है कि बाहर कोरोना वायरस चल रहा है तो आपको ना मास्क पहन के बाहर जाना चाहिए, तो आप एक भूमिका अभिनय करके दिखा रहे हो। एक बच्चा है वो मास्क नहीं पहनता था, बाहर गया तो कोई कीटाणु उसके अंदर आ गए कोविड नाइन्टीन वाले, जिसकी वजह से वो बीमार हो गया और उसकी हेल्थ बहुत बहुत ज़्यादा खराब हो गई। तो इससे बच्चे ये भी सीख जाएंगे कि हमें बाहर जाते वक्त मास्क लगाना चाहिए और उनका भूमिका अभिनय हो गया। ये था इसका इंट्रोडक्शन। दस मार्क्स का है ना। अब थोड़े से लाभ बता देंगे, थोड़ी सी सीमाएं बता देंगे। लाभ इसका ये है, इससे बच्चों के विभिन्न कौशल विकसित होते हैं, सुनने की क्षमता विकसित होती है कि जब सामने वाला बच्चा भूमिका अभिनय कर रहा है तो दूसरा बच्चा उसको सुनेगा, सुनेगा तो सुनने की शक्ति विकसित होगी। भाषाई विकास होगा, जो बच्चा बोल रहा है, अलग अलग डायलॉग्स बोल रहा है कि इस भूमिका में ये हुआ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं ये दवाई दूंगा, वो दवाई दूंगा, तो उसका भाषाई विकास होगा। अगर मान लो कोई और वो चोर पुलिस खेल रहे हैं या फिर पायलट पायलट खेल रहे हैं, इधर उधर कूद रहे हैं, कुछ कुछ कर रहे हैं, तो उनका शारीरिक विकास भी होगा और उनका सामाजिक विकास होगा, क्योंकि एक दूसरे से कोऑर्डिनेट कर रहे हैं कि मैंने पहले ये बोला, अब तू ये बोल, एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, सामाजिक विकास होगा। ये सब उसके लाभ हैं। सीमाएं, सीमाएं मतलब होते हैं डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस में आप ये लिख सकते हो, कभी-कभी भूमिका अभिनय लाभदायक नहीं होता क्योंकि छोटे बच्चे भटक जाते हैं, भटक जाते हैं तो वो कॉन्सेप्ट से बाहर चल के अपनी कहानियां शुरू कर देते हैं।
ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है बच्चों के साथ पूरा प्लान करना कि कैसे अभिनय करेंगे, क्या क्या चीज़ें यूटिलाइज होंगी। तो यहाँ पर इसके दो ही डिसएडवांटेजेस बहुत है, क्योंकि लाभ ज़्यादा है ना, लाभ हमने बता दिए, जो ज़्यादा लाभ है वो भी बता दिए, दो सीमाएं, दो सीमाएं हैं, दो सीमाएं बता दी और उसके बारे में इंट्रोडक्शन दे दी। दस मार्क्स के लिए इतना सफिशिएंट है। ओके, हो गया फिर ए पार्ट। बी पार्ट देख लो। निम्नलिखित प्रत्येक के कारण संचार प्रक्रिया में आ सकने वाली दो बाधाएं बताइए। अब जब मैंने अपने बच्चों को क्वेश्चन करवाया था संचार की क्या प्रक्रिया होती है, मतलब कम्युनिकेशन प्रोसेस बेसिकली क्या होता है, जब हम अपने आइडियाज को सेंडर से रिसीवर की तरफ पहुंचाते हैं कि प्रेषक सेंडर होता है, प्राप्तकर्ता रिसीवर होता है। मेरे मन में कोई ख्याल आया, मैं आपको वो बताना चाहती हूँ। मान लो मुझे आपको डीईसी की प्रिपरेशन करानी है, मैं हूँ सेंडर, मैंने सोचा मैं अपने बच्चों को डीईसी की प्रिपरेशन करवाऊंगी, मैं हूँ प्रेषक, मैंने माध्यम चुना यूट्यूब की, मैं यूट्यूब के माध्यम से बच्चों को पढ़ाऊंगी, ठीक है, यूट्यूब माध्यम हो गया। अब प्राप्तकर्ता कौन हुए? प्राप्तकर्ता आप हुए जो कि पढ़ रहे हो, जिन्होंने एग्जाम्स देना है। ये हो गया हमारा पूरा संचार की प्रक्रिया। अगर आपसे किसी क्वेश्चन में पूछ ले कि संचार प्रक्रिया क्या होती है, मैंने आपको समझा दी। फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन मतलब जब हम अपने आइडियाज दूसरे तक पहुंचाते हैं, जैसे मेरे को आपको पढ़ाना है, मैं यूट्यूब के माध्यम से पढ़ा रही हूँ। अब ये संचार प्रक्रिया पूरी तरह से नहीं हो पाती, उनके बीच में बाधाएं बताओ। दो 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 मतलब प्रेषक की तरफ से दो बाधाएं बताओ, संदेश में दो बाधाएं बताओ और प्राप्तकर्ता की तरफ से दो बाधाएं बताओ। छह मार्क्स का हो गया। प्रेषक कौन होता है? सेंडर। सेंडर की तरफ से क्या दिक्कत हो सकती है? उसकी फिजिकल अपीयरेंस अगर अजीब सी है, मान लो कोई टीचर है, ऐसा डरावना सा लग रहा है, अजीब सा बनकर आया हुआ है, तो प्राप्तकर्ता सुनने वाले बच्चे पहले ही डर जाएंगे, उस चीज को ढंग से सुनेंगे ही नहीं। ये पहली बाधा हो सकती है कि अगर उसका फिजिकल अपीयरेंस अच्छा नहीं है, अजीब सा डरावना सा लग रहा है, तो बाधा बन सकती है। दूसरा, दूसरा आप ये बता सकते हो कि उन्होंने लैंग्वेज अच्छी नहीं चुनी, भाषा का जो वो प्रयोग कर रहे हैं। मान लो हमारे बच्चों को समझ आती है पंजाबी, पंजाबी समझ आती है, लेकिन जो प्रेषक सेंडर है वो इंग्लिश में ही सारी चीजें समझाई जा रहा है, तो क्या कम्युनिकेशन प्रोसेस पूरा हो पाएगा? नहीं, बाधा आ जाएगी ना। तो इसके तरह पहला तो टीचर की अगर फिजिकल अपीयरेंस सही नहीं है, मतलब डरावना सा लग रहा है या अनक्लीन सा लग रहा है, अनहेल्दी लग रहा है, तो दिक्कत आएगी। दूसरी, अगर उन्होंने भाषा गलत चूज करी है। अब मान लो मुझे पता है मेरे बच्चों को हिंदी और पंजाबी समझ आती है, तो मैं बस हिंदी और पंजाबी में ही उनको समझाऊंगी, इंग्लिश के थोड़े बहुत वर्ड्स बता दूंगी ताकि उनको क्लैरिटी मिल जाए।
संदेश, अब हमारे मैसेज में क्या दिक्कत हो सकती है अगर हमने आधा अधूरा मैसेज दे दिया। अब अगर मान लो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मैं आपको आधा अधूरा क्वेश्चन करवा के कह दूं हो गया हो गया, तो क्या होगा, हमारा कम्युनिकेशन प्रोसेस अच्छा हो पाएगा? नहीं ना। हमें पूरा का पूरा मैसेज देना है कि मान लो मैं बताना चाह रही हूँ कि बच्चों मैं तुम्हें डीईसी की तैयारी करवाना चाह रही हूँ, तो ठीक है डीईसी वन टू थ्री तीनों की तैयारी करवाऊंगी, ये मेरा संदेश हो गया, ये पूरा संदेश है और क्लियर होना चाहिए। ये नहीं कि आप बीच में आधी बात बता के छोड़ रहे हो, या मैं आप या मैं आपको ऐसे कहूँ बच्चों मैं ना शायद से ना तुम्हें तैयारी करवाऊं, मतलब आधी आधी बातें बोल रहे हैं, तो क्या उससे संदेश पूरा हो पाएगा? नहीं। तो ये बाधा हो जाएगी संदेश में कि मैसेज अगर पूरा नहीं होगा या क्लियर नहीं होगा तो बाधा हो जाएगी। प्राप्तकर्ता, अब ये जो आप सेंडर रिसीवर हो, आपकी साइड से क्या दिक्कत आएगी? आपकी साइड से ये दिक्कत आएगी, एक तो डिफरेंस इन परसेप्शन। मैंने सोचा, मतलब आपके सोचने का तरीका अलग है मेरे तरीके से। मैंने सोचा कि मैं अपने बच्चों को डीईसी की तैयारी करवाऊंगी, ठीक है, मैं प्रेक्षक थी, मैंने सोचा। लेकिन आप जो प्राप्त करता हो, आप सोचोगे अरे ये मैडम तो खुद ही हमें छोटी सी लग रही है, ये क्या हमें पढ़ाएंगी, इनको क्या आता होगा। तो आपने फिर सोचा ही नहीं कि हम इनसे पढ़ेंगे। आपने अगर ये सोचा तो इस वजह से हमारा संचार प्रक्रिया आधी रह गई। आधी रह गई क्यों? क्योंकि आपके सोचने का तरीका अलग था। आपने सोचा कि ये तो हमें मैडम खुद ही छोटी सी लग रही है, इनको क्या आता होगा, इनसे नहीं हम पढ़ेंगे, इस वजह से हमारी संचार प्रक्रिया आधी रह गई। तो आप लिख सकते हो सोचने की प्रक्रिया में डिफरेंस, मतलब डिफरेंट इन परसेप्शन, सोचने का अलग अलग तरीका। दूसरा, lack of motivation and interest. आपके अंदर इंटरेस्ट नहीं आ रहा, आपको ना लग ही नहीं रहा कि मुझे पढ़ना है। आप सोच रहे हो पेपर ही तो है, कुछ भी लिख कर आऊंगा पास हो जाऊंगा, कौन पढ़े कौन इतना वो करे। जब आप उस चीज में इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे तो आप उस चीज को सुनना ही नहीं चाहोगे। आप इंटरेस्ट नहीं ले रहे तो आप इस वीडियो को नहीं देखोगे, आप कहोगे मैं तो खुद ही कुछ भी लिख कर आ जाऊंगा, तो आप इंटरेस्ट नहीं लोगे तो वो संचार की प्रक्रिया में बाधा डालेगा। एक बार फिर इजी वे में बता रही हूँ, प्रेक्षक की तरफ से क्या क्या दिक्कत होगी अगर उसकी पस मतलब उसका जो फिजिकल अपीयरेंस है वो अजीब सी है, नीट एंड क्लीन नहीं है। दूसरी, उसने लैंग्वेज सही नहीं चूज करी। संदेश आधा अधूरा है, साफ कंप्लीट नहीं है, दो बाधाएं। प्राप्तकर्ता की तरफ से उसका सोचने का तरीका अलग है या उसको इंटरेस्ट नहीं आ रहा, ये बाधाएं उसके संचार की प्रक्रिया में दिक्कत करेंगी। दो दो मार्क्स की थी, छह नंबर का क्वेश्चन था, हमने कर लिया। आ जाओ फिर ग पार्ट पे।
प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा केंद्र का बजट बनाते समय ध्यान रखने योग्य बातों और सिद्धांतों के बारे में बताइए। अभी मैंने कल मैंने बच्चों को बताया था ना क्लास में कि बजट का जब ऐसे क्वेश्चन आ गया, देखो चार मार्क्स का है, तो इसमें तो आप बजट के बारे में पहले नहीं भी लिखोगे, सीधा पॉइंट लिख दोगे तो काम चल जाएगा, क्योंकि छोटे मार्क्स, छोटा कम नंबरों का है। लेकिन फिर भी अगर आपके पास पेपर में टाइम हो तो पहले बता देना कि बजट क्या होता है और फिर उसमें आप किन बातों को और सिद्धांतों को ध्यान में रखोगे वो बता देना। बजट एक निश्चित अवधि है, अवधि में प्राप्तियों और व्ययों का अनुमान होता है। यह प्रत्याशित प्राप्तियों और प्रस्तावित व्ययों का विवरण होता है। ये क्या होता है, बजट के अंदर ना विद इन टाइम पीरियड हमारा कितना एक्सपेंडिचर होगा, हमारा कितनी इनकम होगी, उसको बताते हैं कि मान लो मैंने इतना इतना खर्चा करूंगा तो मेरा इतना खर्चा हो जाएगा, पाँच हजार का खर्चा हो जाएगा, छह हजार की इनकम हो जाएगी, तो मतलब मेरा एक हजार का प्रॉफिट हो जाएगा। ये एक्सपेक्टेशन, ये प्लानिंग, ये प्लान वर्क जो आप लिखते हो, ये सारा बजट आ जाता है। इससे हमें पता चलता है कि हमारे अव्यय कितने होंगी और प्राप्तियां कितनी होंगी। बजट के बारे में लिख दिया। अब किन बातों को और सिद्धांतों को ध्यान में रखोगे, मेन मेन पॉइंट्स में आपको बता रही हूँ। पहला तो आप इस चीज को ध्यान में रखोगे कि आपके प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल और शिक्षा केंद्र में कितने बच्चे आप अकोमोडेट करोगे, कितने लोगे। पांच बच्चे लोगे तो उस हिसाब से खर्चा अलग होगा, बीस बच्चे लोगे तो उस हिसाब से खर्चा ज्यादा होगा। अगर पांच बच्चे ले रहे हो तो आपको बजट में एक्सपेंसेस के लिए कम पैसे रखने हैं, अगर बीस बच्चे ले रहे हो तो आपका खर्चे ज्यादा हो जाएंगे। आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आप कितने बच्चों को लोगे। दूसरा आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो शिक्षा केंद्र है वो पूरे दिन आठ से दस घंटे ऑपरेट होगा या आधे दिन ऑपरेट होगा, चार से पांच घंटे। पूरे दिन ऑपरेट होगा तो खर्चे ज्यादा होंगे, आधे दिन ऑपरेट होगा तो खर्चे कम होंगे। तीसरा पॉइंट लिख देना फिर कि अगर आप कोई नया शिक्षा केंद्र स्थापित कर रहे हो तो आपको मेज, कुर्सियां, दवाइयां, नहीं दवाइयां नहीं, मेज, कुर्सियां, उसके बाद बच्चों का वेट करने के लिए तुरला, थर्मामीटर, झूले, स्लाइडिंग, ये सारी चीज़ें, एक अलमारी, ये सारी चीज़ें एक बार लेनी पड़ेंगी। क्यों लेनी पड़ेंगी? क्योंकि ये तो फर्नीचर है, ये तो आपको अपने सेंटर में चाहिए ही चाहिए। तो इन पर एक बार लागत होगी। इस लागत को कहते हैं अनावृत्ति व्यय। अनावृत्ति व्यय होता है नॉन रेकरिंग एक्सपेंडिचर, मतलब एक बार इन पे खर्चा कर दिया, बार बार खर्चा नहीं करना पड़ेगा। ठीक है। फोर्थ पॉइंट लिख देना, खाद्य सामग्री पे, खाद्य सामग्री जो हम फूड मटेरियल लाएंगे, दवाइयाँ लाएंगे, केंद्र के रख रखाव का सामान लाएंगे, जितने भी कर्मचारी होंगे, टीचर्स होंगे, उनकी सैलरी, इस पर भी खर्चा होगा। इसका खर्चा, इन खर्चों को आवृत व्यय कहते हैं, रेकरिंग एक्सपेंडिचर कहते हैं, क्योंकि इसको हर मंथ टीचर को सैलरी देनी देनी है, हर डेली या हर वीक के बाद हमें फूड का सामान लाना ही लाना है, इन खर्चों को ध्यान में रखना है। फिर आपको बजट बनाते वक्त मेन चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि जो आपके एक्सपेंसेस हैं वो इनकम से मेल खाएं। अगर आपकी इनकम ज़्यादा है, एक्सपेंसेस कम है, बहुत बढ़िया बात है, आपको प्रॉफिट हो रहा है। अगर आपके एक्सपेंसेस और इनकम आसपास मतलब ऑलमोस्ट इक्वल है, ठीक है, कोई बात नहीं, लॉन्ग रन में जाके आपको प्रॉफिट आ जाएंगे, कोई बात नहीं, धीरे धीरे चल बढ़ने की स्टेज है, बढ़ जाओगे। अगर आपके खर्चे ज़्यादा है और इनकम कम है तो ये सोचने की और दिक्कत की बात है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ऐसा ना हो और आपके जो प्राप्तियां हैं, इनकम, वो ज़्यादा रहे, ये सब ध्यान रखना है। आपको ये मेक श्योर करना है कि महीने के एंड में आप लेजर बना रहे हो, खाता बना रहे हो, जिसमें आप अपने सारे खर्चे और इनकम लिख रहे हो, ताकि आपको हर चीज़ का हिसाब रहे। चार मार्क्स का क्वेश्चन है, मैंने तो ज़्यादा ही लंबा समझा दिया, आप इतने में से कोई भी पॉइंट्स लिख सकते हो। आ जाओ फिर सातवें क्वेश्चन पर। एक प्रभावी पर्यवेक्षक की क्या विशेषताएं होती हैं, उदाहरण देते हुए स्पष्ट कीजिए। मैंने आपको बता रखा है प्रभावी पर्यवेक्षक की क्या विशेषताएं होती हैं। पर्यवेक्षक वो होता है जो चीजों को सुपरवाइज करता है। कैसे सुपरवाइज करता है? मान लो टीचर्स हैं, वो शिक्षा केंद्र में बच्चों की लुक आफ्टर कर रही है, तो जो सुपरवाइजर होगा वो इस चीज का ध्यान रखेगा कि क्या बच्चे अच्छे से समझ पा रहे हैं चीजों को, क्या शिक्षक अपना अच्छे से काम कर रहे हैं, चीजों को बेसिकली सुपरवाइज करते हैं। विशेषताएं सुन लो, आठ नंबर की हैं तो चार तो जरूर लिखनी लिखनी है। पहला आठ नंबर की थी ना, पहले हमने पर्यवेक्षक बता दिया कि सुपरवाइजर हो, होता कौन है, और फिर आप ना ऐसे करके एक फ्लो चार्ट सा बना देना, पर्यवेक्षक विशेषताएं। पहली विशेषता निर्णय ले पाना, मतलब वो निर्णय ले पाने में सक्षम है। अगर टीचर को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कोई चेंज लाना है उसको अपने शिक्षा केंद्र में, तो वो उस चीज पर निर्णय ले पाए। अगर टीचर को दिक्कत आ रही है कि यहाँ पर साफ पानी नहीं है, तो वो निर्णय ले पाए कि हम यहाँ पे आरओ लगवा सकते हैं। एक हो गया। दूसरा ऐसी लाइन डाल के लिख देना, मानव संबा व्यवहार संबंधी अंतर्दृष्टि। अब वो ह्यूमन नेचर को अच्छे से समझ पाए। अगर उसको कुछ बच्चे परेशानी से लग रहे हैं या टीचर्स परेशानी से या कोई और क्लीनिंग वाला स्टाफ या सिक्योरिटी गार्ड वगैरह, कोई भी उसको ऐसा लग रहा है कि जो परेशान है, जिसको कोई दिक्कत आ रही है, वो उसकी बातचीत से समझ जाए और उसकी बातों को, समस्याओं को समझकर हल करने की कोशिश करे। मतलब उसका ह्यूमन नेचर अच्छा होना चाहिए।
तीसरा, समस्याओं का हल दे पाना। अगर बच्चे आए हैं कि मैडम कि हमें ना इस मैडम का समझ नहीं आता, ये मैडम बहुत डांटती है हमें, तो आप उस समस्या का हल दे पाओ बच्चों को, ये भी होते हैं उसकी अच्छी विशेषता। चौथी, जिम्मेदारी ले पाना। अगर कोई गलती हो गई है, कोई प्रॉब्लम आ गई है, तो वो उस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले पाए कि हाँ ये बच्चे, ये टीचर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कोई चीज़ गलत हो गई है तो मैं इसको ठीक करूँगा। पांचवी एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, वैसे तो मैंने आपको कहा था चार लिखना, लेकिन पांच लिख देना, कोई बात नहीं, जितना जा, मतलब ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लिख रहे हो ना, कम तो नहीं लिख रहे ना, कोई दिक्कत नहीं है। संप्रेषण संबंधी अच्छे कौशल, अब उसके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। ये तो आपको पता है हम सामने वाले पर्सन को अपनी बात तभी समझा पाते हैं जब हमारे अंदर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं। अगर मेरे अंदर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल है तभी मैं आपको अच्छे से ये सारे टॉपिक्स को समझा पा रही हूँ। समझ तभी पाओगे ना, तभी तो आप कह पाओगे ना हाँ मैम आपका टीचिंग का मेथड अच्छा है। क्यों? टीचिंग के मेथड के लिए बेस क्या है कि हमारी संप्रेषण की कौशल विकसित हो, तो ये सब होने चाहिए। ऐसे माइंड मैप सा बना के पांच पॉइंट्स लिख देना, नीचे पांचों पॉइंटों को ऐसे करके एक्सप्लेन कर देना और उनका एग्जाम्पल एक, दूसरा एक्सप्लेन उसका एग्जाम्पल, तीसरा एक्सप्लेन उसका एग्जाम्पल, ऐसे उनके एग्जाम्पल्स लिख देना। हो गया आपका आठ मार्क्स का क्वेश्चन कंप्लीट। आ जाओ लास्ट पार्ट पे। ख, एक शाला पूर्व अध्यापक निम्नलिखित से कैसे निपट सकता है? एक शाला पूर्व अध्यापक निम्नलिखित बच्चों से कैसे निपट सकता है? देख लो, छह छह मार्क्स के दोनों है, मतलब छह मार्क्स का ये है, छह मार्क्स का ये है। पहला, केंद्र में बच्चे का क्रोधावेश, मतलब अग्रेसिव बिहेवियर। आप बता देना पहले क्रोधावेश क्या होता है, छोटा सा बताना। क्रोधावेश वो होता है जब बच्चे को बिना मतलब बुरा व्यवहार करे, दूसरों को मारे पीटे, वो उसका होता है अग्रेसिव बिहेवियर। हम उससे कैसे निपट सकते हैं? पहला, हम उसको नैतिक सिद्धांत सिखाएं कि चोरी करना गलत बात है, किसी को मारना गलत बात है, हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। ये सब आप कैसे सिखाओगे? स्टोरीज के थ्रू। पहला लिखा देना, लिख देना कि हम उसको नैतिक सिद्धांत सिखाएंगे कहानियां सुनाकर, ठीक है, कहानियां सुनाकर हम उसको नैतिक सिद्धांत सिखा देंगे। दूसरा, हम अपने टीचिंग के जो सामग्रियां हैं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल हैं, टीचिंग की जो विधियां हैं, उनको इतना इंटरेस्टिंग बनाएंगे कि बच्चे को मजा आए। वो उस चीज़ में ही जब खोया रहेगा, उसको मजा आएगा, तो उसका किसी और चीज़ की तरफ ध्यान ही नहीं जाएगा, तो वो एग्रेसिव बिहेवियर शो नहीं करेगा। दो हो गए। तीसरा लिख देना कि हम बच्चे को मोटिवेट करेंगे अगर वो अच्छा काम करता है। कभी भी अगर वो अच्छा काम करता है, पोलाइट बिहेवियर दिखाता है, दूसरों की मदद करता है, तो उसको मोटिवेट करो, very good, you are a good girl, you are a good good boy. इससे क्या होगा, उसको मोटिवेशन मिलेगी, मोटिवेशन मिलेगी कि मैं और अच्छा काम करूं और लोग मेरी प्रेज करें।
चौथा आप लिख सकते हैं, आप कभी-कभी उसको डू नॉट पनिश, आपको ये चीज ध्यान रखनी है, do not punish rather teach, मतलब आपको उसको दंड नहीं देना जबकि समझाना है। आप उसको प्यार से अच्छे से समझा दो कि बेटा ऐसे किसी को मारते नहीं है, सोचो आपसे कोई बड़ा बच्चा, ताकतवर बच्चा आपको मारे तो आपको कैसा लगेगा, तो ये लिख देना। क्या क्या लिख सकते हो? पहला कि आप नैतिक सिद्धांत के बारे में समझाओगे कहानियों के थ्रू। दूसरा, टीचिंग लर्निंग सामग्रियां और विधियां इंटरेस्टिंग यूज करोगे ताकि बच्चे का कहीं और ध्यान ना जाए। अच्छा काम करने पे आप उसको प्रोत्साहित करोगे, ठीक है। चौथा, फिर अभी मैंने आपको क्या बताया कि आप उस बच्चे को डांटो, दंड नहीं दोगे बल्कि समझाओगे। आप उस बच्चे की पसंद के कार्य उससे करवाओ, उसको सिंगिंग अच्छी लगती है सिंगिंग में इंडल्ज कराओ, डांसिंग अच्छी लगती है डांसिंग में इंडल्ज कराओ, ताकि उसका बुरे व्यवहार की तरफ ध्यान ना जाए, ठीक है। और आप लिख सकते हो कि बच्चे की ज़रूरतों को समझोगे। अगर बच्चा अग्रेसिव बिहेवियर दिखा रहा है तो इसके पीछे कोई रीज़न हो सकता है। मान लो उस बच्चे की घर में मदर की डेथ हो गई, मदर की डेथ हो गई, वो उस सिचुएशन से कॉप अप नहीं कर पा रहा, इसलिए वो इतना अजीब सा बिहेवियर कर रहा है। तो आप उसको गाइडेंस दो, काउंसलिंग करो ताकि वो बच्चा अच्छे से बिहेव करे। ये आपका हो गया सिक्स पॉइंट। छः मार्क्स का क्वेश्चन था, इंट्रोडक्शन लिख दी, छः पॉइंट्स बता दिए, साथ साथ उनके एग्जाम्पल बता दिए, हो गया आपका ए पार्ट कंप्लीट पहला। दूसरा, वह बच्चा जिसे चोरी करने की आदत हो। अब जिस बच्चे को चोरी करने की आदत है उसको क्या कर सकते हो आप, उसमें भी आप सेम पॉइंट लिख सकते हो, बस एक्सप्लेनेशन डिफरेंट हो जाएगी, एग्जाम्पल डिफरेंस हो जाएगी। आप उसको नैतिक सिद्धांत सिखाओ कहानियों के थ्रू, कि आप उसको एक बच्चे की कहानी सुनाओ जो चोरी करता था, जिसके साथ एंड में बहुत बुरा हुआ, पुलिस पकड़ के ले गई या उसको बहुत मार पड़ी, तो उससे नैतिक सिद्धांत सीखेगा कहानियों से। दूसरा, आप क्या करो, आप उसको को करिकुलर एक्टिविटीज में इंडल्ज रखो, कभी खेल रहा है कभी डांस कर रहा है, जिससे कि उसका चोरी की तरफ ध्यान ही ना जाए। तीसरा, उसे प्रोत्साहित करो, प्रेज करो जब वो अच्छा काम करता है, जब वो चोरी नहीं करता, दूसरों की मदद करता है, लोगों के साथ अच्छे से मिलजुल कर रहता है, उसको प्रोत्साहित करो, ठीक है। चौथा, आप क्या कह सकते हो, आप उसके पीछे का रीजन जानने की कोशिश करो कि अगर ये बच्चा चोरी कर रहा है तो क्या है। हो सकता है बार बार बच्चा पेंसिल चोरी कर रहा है क्योंकि उसको पेंसिल की जरूरत है और उसके घर वाले उसको नहीं दिखा दिला रहे, इसलिए वो चोरी कर रहा है। तो उसके पीछे का रीजन समझो और उसको ठीक करने की कोशिश करो। पांचवा, आप उसको दंड ना देकर समझाओ कि बेटा चोरी करना गलत बात है। ये नहीं कि बस दंड दे दिया, हाथ खड़े करके खड़ा हो जा या ये कर ले, नहीं, दंड मत दो जबकि समझाओ। और कभी भी उसको दूसरों के सामने शर्मिंदा मत करो। ये नहीं कि सबके सामने आप कह रहे हो तू तो चोर है, तूने चोरी कर ली, नहीं, उसको अकेले में समझाओ, अकेले में वो समझेगा और सारी चीजें समझ पाएगा। इसके साथ साथ आपका डीईसी का पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर का डिटेल्ड डिस्कशन एक एक क्वेश्चन का हर पॉइंट के साथ खत्म होता है।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको एक ओवरऑल आइडिया मिल गया होगा पेपर कैसा आता है, कैसे आप आंसर लिख सकते हो। वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये टीचिंग का मेथड कैसा लगा, क्या आपको इससे मदद मिली। क्योंकि जैसे आप बच्चों को पढ़ाते हो और एक्सपेक्ट करते हो ना, बच्चा एक्सपेक्ट करता है कि मुझे कोई मोटिवेट करे, शाबाशी दे कि आपने बहुत अच्छा काम करा, तो वैसे ही हमें भी आपकी शाबाशी की ज़रूरत होती है। हमें भी अच्छा लगता है जब कोई बोलता है कि मैम आपने बहुत अच्छा पढ़ाया, आपका टीचिंग का मेथड बहुत अच्छा है, तो नीचे कमेंट करके हमारा भी मोटिवेशन बढ़ा देना। अगर डीईसी का क्रैश कोर्स लेना हो जिसमें हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स वीडियोस के थ्रू आपको समझाते हैं, आपको उनके साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की PDFs देते हैं और जो भी एग्जाम से पहले डाउट आए वो क्लियर करते हैं, या फिर सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ लेनी हो तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मिल जाएंगी, कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी, आप वहां से कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे ले जा सकते हो। All the very best. I hope आप सबकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी और आपने अच्छे से कॉन्सेप्ट्स को समझ लिया होगा। Thank you very much.